Hello everyone, welcome to NEET Guru classes. तो आज हम NCERT Reading वाली सीरीज में एक नया चैप्टर पढ़ेंगे जिसका नाम है principles of inheritance and variation. ये हमारे चैप्टर का नाम है। ये एक नई यूनिट शुरू हो रही है। इस यूनिट का नाम है genetics and evolution. Genetics and evolution की यूनिट हम पढ़ेंगे आज। और ये जो यूनिट है इसमें तीन चैप्टर है, principle of inheritance and variation जो कि आज हम पढ़ेंगे, मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ Inheritance और एवोल्यूशन जो कि आगे वाले आने वाले चैप्टर्स में पढ़ेंगे। ठीक है। अच्छा, ये जो आपको दे रखा है यहाँ पे पैराग्राफ, इसमें कुछ खास ऐसा है नहीं, ठीक है, तो इसको अभी आप छोड़ देना। जिस जो भी चीजें इसमें लिखी हुई है वो सारी की सारी आपको चैप्टर में पढ़ा रखी है, ठीक है, तो उसमें पढ़ने की जरूरत नहीं है। फिर यहाँ पे आपको दो साइंटिस्ट के बारे में बताया गया, काफी इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट है, वॉटसन और क्रिक। इन्होंने डीएनए का डबल हेलिकल मॉडल दिया था और इसी के लिए सबसे ज्यादा फेमस ही है। इनके बारे में भी जो भी लिखा हुआ है इसमें आपको कुछ खास याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, तो जो चैप्टर में बताया गया है वो पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब हमारा मेन चैप्टर शुरू होता है जो कि है प्रिंसिपल्स ऑफ Inheritance और Variation। तो यहाँ पे दो चीजें हमें पढ़नी है, देखो Inheritance और Variation, ठीक है। आपको यहाँ पे टॉपिक्स दे रखे हैं कि कौन-कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। अब हम शुरू करते हैं पढ़ना। तो देखो, सबसे पहली चीज जो कि यहाँ पे आपको पढ़नी है वो है कि Inheritance जो होता है ये प्रोसेस होती है जिसके थ्रू कैरेक्टर्स जो होते हैं वो पास होते हैं पेरेंट्स से प्रोजेनी में। मतलब हमारे पेरेंट्स से हमारे अंदर कैरेक्टर्स का पास होना, मतलब आना, इसी को कहते हैं Inheritance, ठीक है। Inheritance जो होता है वो बेसिस होता है हेरिडिटी का। हेरिडिटी बेसिकली एक पूरी ब्रांच है साइंस की या biology की आप कह सकते हैं, जिसमें Inheritance के बारे में, Variation के बारे में पढ़ाया जाता है। तो हेरिडिटी जो है उसका बेसिस है Inheritance, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है याद रखना। Variation क्या होता है, वो डिग्री जिसके जिससे प्रोजेनी जो होता है वो अपने माँ बाप से अलग होता है या अपने भाई बहन से भी अलग होता है, नहीं तो हम अपने माँ बाप से भाई बहन से एक सर्टेन हद तक अलग दिखते हैं, उसको हम कहते हैं Variation। तो Inheritance और Variation यही दोनों हमें पढ़ने हैं, ठीक है। अगला पॉइंट देखो, जो ह्यूमंस है यानी हम लोग, ये हम जानते थे कि आ, जो Variation का एक रीजन है, कॉज है जो Variation का, वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में छुपा हुआ है। ये कब तक, कब से जानते थे हम? Eight thousand to one thousand BC, मतलब बिफोर क्राइस्ट। बिफोर क्राइस्ट मतलब होता है क्राइस्ट के जन्म के पहले, है ना, जीसस क्राइस्ट के जन्म के पहले आठ हजार से एक हजार साल पहले तक हम जानते थे कि ये जो Variation होता है, जो हमारे पेरेंट्स और हमारे अंदर Variation है, जो हमारे भाई बहन और हमारे अंदर Variation है, ये इसका एक कारण सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। और इसी का यूज करके हम क्या करते थे, एनिमल की ब्रीडिंग करते थे, सिलेक्टिव ब्रीडिंग करते थे, मतलब एनिमल्स को सेलेक्ट करके ब्रीड करते थे जिससे कि अच्छे कैरेक्टर्स एनिमल्स के अंदर दिखते थे। एक एग्जांपल यहाँ पे आपको दिखाया गया है कि आर्टिफिशियल सिलेक्शन और डोमेस्टिकेशन को यूज करके साहिवाल काउज बना दी गई थी पंजाब में। और साहिवाल काउज किस, किसके थ्रू बनाई गई थी, वाइल्ड काउज, जो जंगली गाय होती है उनके, उनके आर्टिफिशियल सिलेक्शन और हाइब्रिड मतलब डोमेस्टिकेशन के थ्रू साहिवाल काउ बनाई गई। तो साहिवाल काउ जो है वो एक्चुअली क्या है, एक डोमेस्टिक मतलब वाइल्ड काउ है, मतलब एक जंगली काउ है। लेकिन हमने आर्टिफिशियल सिलेक्शन, आर्टिफिशियल सिलेक्शन होता होता हमें अपने हाथ से सिलेक्शन, हमने खुद सेलेक्ट किया, ठीक है।
और डोमेस्टिकेशन मतलब होता है पालना। तो आर्टिफिशियल सिलेक्शन और डोमेस्टिकेशन के थ्रू हमने साहिवाल काउस को बनाया। तो ये एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का यूज किया हमने, है ना, वेरिएशन का यूज किया हमने। अच्छा, अब आते हैं मेंडल पे। तो लगभग मिड नाइनटीन सेंचुरी की बात है, एक साइंटिस्ट है ग्रेगर जॉन मेंडल, इनका पूरा नाम था। इन्होंने क्या किया, गार्डन पीस पे एक्सपेरिमेंट किया सात सालों तक। कब से कब तक? अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ तिरसठ, फिफ्टी सिक्स से सिक्सटी थ्री तक, ठीक है। तो सात साल हो गए इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया। इन्होंने कई लॉज बताए Inheritance के। अब इन लॉज को पढ़ने के पहले हम कई चीजें, कॉमन चीजें जान लेते हैं, ठीक है। तो देखो जो मेंडल है ये पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने मैथमेटिकल लॉजिक का यूज किया था biology में, मतलब biology में इन्होंने मैथमेटिक्स का यूज किया था, ये ऐसे पहले साइंटिस्ट थे, ठीक है। अच्छा, मेंडल जो है इनका लार्ज सैम्पलिंग साइज था, मतलब बहुत ही ज्यादा पेड़ लेके इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था। अब जब ज्यादा चीजें, ज्यादा बार एक्सपेरिमेंट आप करते हैं तो आपका रिजल्ट जो होता है वो ज्यादा एक्यूरेट आता है, ठीक है। तो जितना ज्यादा सैंपल साइज होता है आपका जो डेटा होता है उसकी उतनी क्रेडिबिलिटी होती है, मतलब क्रेडिबिलिटी मतलब उतना विश्वास किया जा सकता है आपके डेटा पे, ठीक है। आप अगर मान लें सौ लोगों को ले लिया आपने, सौ लोगों पे एक्सपेरिमेंट किया, वही किसी ने दस हजार बीस हजार लोगों पे एक्सपेरिमेंट किया, तो जो बीस हजार वाला डेटा होगा वो काफी एक्यूरेट होगा सौ के कंपेरिजन में, ठीक है। तो ये लिखा हुआ लार्ज सैम्पलिंग साइज थी मेंडल की, ठीक है। अच्छा, आगे क्या है, हाँ अब देखो मेंडल ने क्या किया, गार्डन पी जो प्लांट लिया, इन्हें इस, इसके अंदर इन्होंने दो ट्रेट पहचाने, दो अलग-अलग ट्रेट पहचाने। ट्रेट क्या है और कैरेक्टर क्या है, ये चीज क्लियर होना बहुत जरूरी है। तो देखो यहाँ पे आपको पूरा फिगर दे रखा है, यहाँ पे आपको कैरेक्टर दिखाया गया है। तो जैसे कैरेक्टर क्या है, सीड का शेप एक कैरेक्टर है। अब इसमें दो ट्रेट है, ये एक ट्रेट है, एक ये ट्रेट। एक ट्रेट को हम कहते हैं डोमिनेंट ट्रेट। डोमिनेंट मतलब जो नॉर्मली दिखता है हमेशा आपको, है ना, ज्यादातर आपको जो सीड है वो राउंड दिखेंगे, सिंपल एकदम गोल गोल अच्छे से सीड दिखेंगे। एक होता है रिसेसिव ट्रेट। रिसेसिव आपको बहुत कम देखने को मिलता है। और देखो जैसे कि यहाँ पे रिंकल्ड जो है वो रिसेसिव ट्रेट है। तो एक कैरेक्टर जो होता है उसके हमें दो ट्रेट देखने को मिल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, दो से ज्यादा ट्रेट भी हो सकते हैं, लेकिन मेंडल ने क्या किया, दो ट्रेट वाले कैरेक्टर्स को लिया। तो उन्होंने सीड का शेप लिया जिसमें दो ही ट्रेट थे, राउंड और रिंकल्ड। ऐसे देखो जैसे मैं बताऊं दो से ज्यादा ट्रेट कहाँ पे दिखते हैं, जैसे स्किन कलर हो गया ह्यूमन का। अब हमारी स्किन का कलर तो बहुत ही ज्यादा होता है ना, डार्क ब्राउन से लेके फिर लाइट ब्राउन, फिर उसके बाद फेयर, फिर मोर फेयर, है ना, बहुत बहुत एक कई सारे ट्रेट आपको देखने को मिल जाएंगे स्किन के स्किन कलर में, है ना। तो यहाँ पे मेंडल ने दो ही ट्रेट वाले कैरेक्टर्स को चुना। तो इन्होंने सीड शेप चुना जिसमें दो ट्रेट थे, राउंड और रिंकल्ड। सीड का कलर चुना जिसमें दो ट्रेट थे, येलो जो है डोमिनेंट ट्रेट था, मतलब ज्यादातर आपको येलो कलर के सीड देखने को मिलेंगे, ग्रीन जो है वो रिसेसिव था। फ्लावर का कलर वायलेट डोमिनेंट है, व्हाइट रिसेसिव है। पॉड का शेप फुल जो है वो डोमिनेंट है, कॉन्स्ट्रिक्टेड जो है रिसेसिव है। पॉड का कलर जनरली ग्रीन होता है और येलो जो होता है ये रिसेसिव होता है, ठीक है। इसी तरीके से इन्होंने सात कैरेक्टर लिए, पांच हमने पढ़े हैं। छठवां है फ्लावर की पोजीशन। ज्यादातर फ्लावर एक्सियल होते हैं, एक्सिस पे आते हैं, कुछ कुछ फ्लावर जो होता है टर्मिनल हो सकते हैं, ठीक है।
अच्छा, स्टेम की जो हाइट है वो टॉल ज़्यादातर होती है और फिर रिसेसिव जो है वो ड्वार्फ हो जाएगा। तो ये अलग अलग कैरेक्टर्स हैं और यही हमने लिखा है कि देखो लिखा हुआ है टू अपोजिंग ट्रेट, दो अलग अलग ट्रेट जो कि एक दूसरे के उल्टे होते हैं, उस तरह के ट्रेट मेंडल ने लिए। इससे जो है हमारी स्टडी काफी आसान हो जाएगी, आगे देखेंगे आप, ठीक है। अच्छा, अब मेंडल ने क्या किया, आर्टिफिशियल पॉलिनेशन या फिर क्रॉस पॉलिनेशन के एक्सपेरिमेंट करने शुरू कर दिए। इन्होंने बेसिकली ये टॉल पी प्लांट है, ड्वार्फ पी प्लांट है, इसको लिया होगा, अब इनके बीच में क्रॉस कराना शुरू कर दिया, ठीक है। अच्छा, क्रॉस कराते कराते इन्होंने आखिरी में true breeding pure pea line बना ली। ट्रू ब्रीडिंग पी लाइन क्या होता है कि जैसे देखो अभी आपको आगे समझ में आएगा, यहाँ पे एक मतलब डेफिनेशन दे रखी है कि true breeding pea line are those having undergone continuous self pollination, मतलब ऐसे प्लांट्स जो कि लगातार सेल्फ पॉलिनेशन करते हैं उनमें एक स्टेबल ट्रेट Inheritance हो जाता है। मतलब जो ट्रेट का Inheritance हो जाता है वो स्टेबल है। ट्रेट जैसे मान लेते हैं टॉल एक ट्रेट है, है ना, तो हमने क्या किया, बार बार सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कराया किसी प्लांट में और इतनी बार करा दिया कि जो टॉल वाला ट्रेट है वही दिख रहा है, ड्वार्फ वाला ट्रेट जो है पूरी तरीके से गायब हो गया। तो जब किसी प्लांट में सिर्फ टॉल वाला ट्रेट दिखने लगेगा तो हम उसे कहेंगे प्योर लाइन हमने जनरेट कर ली या होमोजाइगोसिटी जनरेट कर ली, ठीक है। तो आप होमोजाइगस कह सकते हो या फिर प्योर लाइन कह सकते हो। यही लिखा हुआ है। प्योर लाइन क्या है, जिसमें लगातार सेल्फ पॉलिनेशन कराया जाए, जिससे कि स्टेबल ट्रेट Inheritance, एक, एक पार्टिकुलर ट्रेट का Inheritance देखने को मिले, ठीक है। तो ये देखो कई जनरेशन तक, कई जनरेशन तक लगातार क्रॉस कराया गया था, ठीक है। अच्छा, अब मेंडल ने सेलेक्ट किया चौदह true breeding pea plant. True breeding पता चल गया है ना, चौदह ऐसे प्लांट जो कि स्टेबल ट्रेट दिखा रहे हैं। जैसे जो टॉल है वो लगातार टॉल ही दिखा रहा है, अगर खुद से पॉलिने, खुद से सेल्फ पॉलिनेशन कराया जा रहा है उसका, है ना। जो ड्वार्फ है उसका सेल्फ पॉलिनेशन कराया जा रहा है तो लगातार ड्वार्फ ही दिखा रहा, ठीक है। जिसका, जिसका जो फ्लावर की पोजीशन है जिसमें एक्सियल है वो लगातार क्रॉस पॉलिनेशन कराओगे आपको एक्सियल फ्लावर ही दिखेगा, ठीक है। जिसमें टर्मिनल है उसमें आपको टर्मिनल ही दिखेगा। इसको हम कहते हैं प्योर लाइन, जहां में एक ही ट्रेट हमें लगातार मिले। तो मेंडल ने क्या किया, चौदह true breeding pea plant varieties शुरू की। अब चौदह क्यों, क्योंकि सात पेयर है ना और दो ट्रेट होते हैं हर एक, हर एक उस पे, हर एक कैरेक्टर में दो ट्रेट होते हैं, तो टोटल चौदह हो गए। भाई टॉल हो गया, ड्वार्फ हो गया, एक्सियल हो गया, टर्मिनल हो गया, ठीक है, कॉन्स्ट्रिक्टेड हो गया, इन्फ्लेटेड हो गया। तो टोटल चौदह यहाँ पे पी प्लांट आए जिनमें एक एक ट्रेट आपको देखने को मिलेगा हर एक में, ठीक है। हाँ, और याद यहाँ पे फिर से आपको दिखा रहे हैं कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट कौन कौन से हैं, ठीक है। स्मूथ रिंकल्ड सीड हो गया, येलो ग्रीन सीड हो गया, एक्सेट्रा, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से आपको टेबल दे रखी है कि जो कैरेक्टर है उसमें कौन सा डोमिनेंट है, कौन सा आपका रिसेसिव है। तो टॉल डॉर्फ हो गया, फ्लावर कलर में वाइट वायलेट वाइट हो गया, तो पूरे टेबल वही चीज दे रखी है पहले जो दे रखा था, ठीक है।
अब मेंडल ने पढ़ना चाहा inheritance of one gene. One gene मतलब हम क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे सिर्फ एक ही कैरेक्टर को ध्यान में दे रहे हैं, ठीक है। तो टोटल हमने सात कैरेक्टर देखे हैं ना, फ्लावर का कलर, फ्लावर का पोजीशन, है ना, पॉड का कलर, पॉड की जो शेप है, हमने कई सारे कैरेक्टर हमने, लेकिन अब क्या करेंगे, जब हम वन जीन पढ़ रहे हैं, जब हम वन जीन पढ़ रहे हैं तो एक ही कैरेक्टर्स को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। किसी भी एक कैरेक्टर को हम देख लेंगे, उसी को पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखो हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं जहाँ पे मेंडल ने टॉल और ड्वार्फ पी प्लांट को क्रॉस किया जिससे कि एक जीन के बारे में पढ़ा जा सके। तो यहाँ पे कौन सा एक कैरेक्टर हमने लिया है, हाइट का कैरेक्टर, जिसमें एक हाइट हो सकती है टॉल, एक हाइट हो सकती है ड्वार्फ। तो सिर्फ एक कैरेक्टर हमने पढ़ा तो हम कहेंगे वन जीन, ठीक है। अच्छा अच्छा, मेंडल ने क्या किया, सीड को कलेक्ट किया और पहला हाइब्रिड जनरेशन लाया। जो पहली जनरेशन होती है इसको हम एफ वन या फिर फीलियल प्रोजेनी वन जनरेशन भी कहते हैं, ठीक है। तो फीलियल वन प्रोजेनी कह सकते हो आप, एफ वन जनरेशन जो पहला क्रॉस होता है उसको हम कहते हैं, ठीक है। मेंडल ने ऑब्जर्व किया कि जो पहला क्रॉस था उसमें सारे प्लांट्स जो थे वो लंबे थे अपने पेरेंट्स की तरह, कोई भी प्लांट जो था वो छोटा नहीं था, ड्वार्फ नहीं था, ठीक है। अच्छा, इन्होंने सिमिलर ऑब्जर्वेशन किया बाकी सारे ट्रेट्स में, ठीक है। बाकी सारे जैसे स्टेम हाइट तो हमने ले लिया है, है ना, हाइट में टॉल और ड्वार्फ, जैसे सीड का कलर हो गया है ना, ग्रीन और येलो, तो हर ट्रेट में यही होता था कि पहली जनरेशन में सिर्फ जो है डोमिनेंट वाला हमें दिखना, डोमिनेंट मतलब जो डोमिनेंट कलर होता था या डोमिनेंट हाइट होती थी, यानी कि टॉल हो गया या फिर वायलेट हो गया, ठीक है। तो ये हमें सिर्फ डोमिनेंट वाला दिखता था जो कि एकदम पेरेंट की तरह होता था, यही दिखा है, ठीक है। तो देखो लिखा हुआ है he found that F one यानी पहली generation always resembled either one of the parent, किसी एक पेरेंट की तरह हमेशा रहती थी, ठीक है। एफ वन हमेशा किसी एक पेरेंट की तरह रहती थी, ठीक है। अच्छा, फिर क्या किया मेंडल ने, क्या किया, सेल्फ पॉलिनेट कर दिया एफ वन प्लांट्स को, यानी जो पहली जनरेशन में बच्चे मिले हुए हैं, हमें प्लांट्स मिले हुए हैं, उनको सेल्फ पॉलिनेशन उनका करा दिया। अब क्या हुआ, अब हमें ड्वार्फ वाला कैरेक्टर भी देखने को मिल गया, यानी वो कैरेक्टर जो कि पहली जनरेशन में नहीं दिख रहा था वो अब हमें एक्सप्रेस हो गया, वो अब भी दिखने लगा, ठीक है। तो अब देखा मेंडल ने देखा कि one fourth of the plant, मतलब चार में से एक प्लांट जो था वो ड्वार्फ था, लेकिन बाकी तीन जो थे वो टॉल थे। ये चीज मेंडल ने देखा, ठीक है। मेंडल ने यह भी देखा कि कैरेक्टर्स का जो है उसमें कैरेक्टर्स में कोई ब्लेंडिंग नहीं हुई, मतलब कैरेक्टर मिक्स, मिक्स नहीं हो रहे थे, या फिर प्लांट जो था वो टॉल था या फिर प्लांट शॉर्ट था, प्लांट में कोई मिडिल की हाइट नहीं देखने को मिली, ठीक है। तो ये मिडिल वाली हाइट कहीं नहीं देखने को मिली, या फिर टॉल या फिर शॉर्ट, तो ब्लेंडिंग कहीं भी नहीं हुई, ये भी मेंडल ने देखा, ठीक है। अच्छा, अब आगे चलते हैं।
तो ये देखो वन जो क्या कहते हैं क्रॉस है आपका, जिसे हम मोनो हाइब्रिड क्रॉस कहते हैं। एक जीन है क्योंकि सिर्फ एक ही जीन है तो इसलिए हम मोनो हाइब्रिड क्रॉस कहते हैं। तो यहाँ पे देखो हमने पेरेंट क्या लिया था, एक ट्रू ब्रीडिंग टॉल लिया था, एक ट्रू ब्रीडिंग डॉर्फ लिया था। इनके बीच में क्रॉस कराया तो हमें एफ वन जनरेशन मिली। एफ वन में हमने जो टॉल है एक आ, मतलब एफ वन में क्या हुआ, सिर्फ एक ही पेरेंट जो डोमिनेंट है पेरेंट है उसी के कैरेक्टर दिखे। तो डोमिनेंट यहाँ पे टॉल वाला है और देखो यहाँ पे जितने भी प्लांट हमें दिखेंगे सारे के सारे टॉल दिखेंगे। तो अब हम इन दोनों में क्रॉस करा रहे हैं जो कि हमें एफ वन जनरेशन में मिले हैं। इन दोनों के अंदर क्रॉस कराया तो हमें तीन टॉल देखने को मिले एफ टू जनरेशन यानी फीलियल टू जनरेशन में, ए, मतलब तीन टॉल देखने को मिले, एक डॉर्फ देखने को मिले। तो आप कह सकते हो four is to three is to one का रेशियो यहाँ पे देखने को मिला, ठीक है। अच्छा, अब एक टर्म आते हैं, आगे टर्म आएंगे तो वो टर्म आपको पता होने चाहिए कि फिनोटाइप क्या होता है और जीनोटाइप क्या होता है। तो ये टर्म्स जो होता है क्लियर नहीं होते, इसलिए चैप्टर समझ में नहीं आता। फिनोटाइप का मतलब होता है कि जो आ, हमें बाहर से देखने को मिले, जैसे ये प्लांट बाहर से देखने में ये वाला प्लांट टॉल है, ये वाला भी टॉल है, ये वाला भी टॉल है, ठीक है। तो हर तीनों प्लांट टॉल है, तो जो बाहर से देखने को मिले तो उसको हम कहते हैं फिनोटाइप। बाहर से दिखे, जो बाहर से देखने को मिल जाए उसको हम फिनोटाइप कहते हैं। जीनोटाइप का मतलब होता है कि जीन का अरेंजमेंट क्या है, ठीक है। तो जीन्स कैसे हैं उसको हम कहते हैं जीनोटाइप। तो ये जो थ्री रेशियो वन वाला हमारा मतलब वो आया है, रेशियो आया है, वो एक्चुअली फिनोटाइप का रेशियो है। फिनोटाइप क्योंकि हमें बाहर से दिख रहा है कि तीन टॉल है एक डॉर्फ है। हमने जीन को नहीं एनालाइज किया कि एफ टू जनरेशन में कौन कौन सा जीन है, टॉल वाले में सारे टॉल में जीन सेम तरह का है कि अलग तरह का है, ठीक है। तो हमें हमने आ, क्या कहते हैं फिनोटाइप यहाँ पे रेशियो लिखा है। तो three is to one ratio जो है वो फिनोटिपिक रेशियो है, ठीक है। तो ये हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन आप ध्यान रखिएगा इसके बारे में, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अच्छा, मेंडल ने अपने एक्सपेरिमेंट से ये बताया, ये प्रपोज किया कि कुछ कुछ है जो कि स्टेबली पास्ड डाउन, मतलब स्टेबल है और वो लगातार पास हो रहा है पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में बिना किसी चेंज के, ठीक है, गैमीट्स के थ्रू। और हर एक जनरेशन में कुछ ऐसा जो जरूर है जो कि पेरेंट्स से प्रोजेनी में पास हो रहा है, पेरेंट्स से जो बच्चे हैं उनके अंदर पास हो रहा है। इस इन चीजों को मेंडल ने कहा फैक्टर, और इन्हीं फैक्टर को अब हम जीन्स कहते हैं। तो बेसिकली जीन के बारे में मेंडल बात कर रहे थे, लेकिन जीन के बारे में उनको पता नहीं था, तो उन्होंने उसका नाम फैक्टर रख दिया था। तो फैक्टर एक्चुअली जीन ही, ठीक है। अच्छा, इसीलिए हम कह सकते हैं कि जो जीन है वो यूनिट होता है Inheritance की। तो Inheritance की यूनिट क्या है, जीन, ठीक है। तो Inheritance की यूनिट जीन है। अच्छा, जीन जो होता है वो इंफॉर्मेशन कंटेन करता है, मतलब रखा हुआ तो information for express of a particular trait, कोई ट्रेट के एक्सप्रेशन के लिए उसके अंदर जीन होता है। एक्सप्रेशन मतलब वो ट्रेट दिखेगा या नहीं दिखेगा, ठीक है।
अच्छा, जो जीन्स होते हैं उनके अंदर पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट हो सकता है, मतलब एक पेयर एक दूसरे के अपोजिट वाला ट्रेट हो सकता है, जिसे हम एलील कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो जीन, इसका एलील का मतलब समझ लो, जैसे मैंने अभी बताया था आपको, जैसे मैंने आपको बताया था कि कैरेक्टर होता है, है ना, मैंने आपको बताया था कि कैरेक्टर होता है, उसके दो ट्रेट होते हैं, है ना, दो ट्रेट होते हैं, एक ट्रेट ये है हमारा और एक ट्रेट ये है। किसी भी कैरेक्टर में दो ट्रेट होते हैं, ठीक है। ऐसा दो जरूरी नहीं है, लेकिन जो मेंडल ने सेलेक्ट किया है कैरेक्टर्स उसमें दो ही ट्रेट है, ठीक है। तो ये चीज ध्यान देना, दो जरूरी नहीं है, ठीक है। ऐसे ही कैरेक्टर के, ऐसे ही जीन की बात करें तो जो जीन होते हैं उनमें दो एलील होते हैं, एलील होते हैं, दो एलील होते हैं। अब देखो जो कैरेक्टर होते हैं उसमें दो ट्रेट, ट्रेट होते हैं, लेकिन ज्यादातर हमें कोई एक ट्रेट वाला देखने को मिलता है, तो उसे हम, जिस ट्रेट को हम ज्यादातर देख सकते हैं, ठीक है, जो ट्रेट नॉर्मली दिख जाता है आप प्लांट्स के अंदर, उसको हम कहते हैं डोमिनेंट ट्रेट, डोमिनेंट, ठीक है। एक सेकंड रुको, जो ट्रेट हमें नॉर्मली दिख जाए उसको हम कहते हैं कि वो डोमिनेंट है। डोमिनेंट है मतलब इसीलिए दिख रहा है, डोमिनेंट मतलब होता है कि किसी दूसरे के सामने आ जाना, बाहर आ जाना, ठीक है, मतलब किसी दूसरे से आगे हो जाना, बेसिकली इसी को डोमिनेंट कहा जाता है। डोमी, स्पेलिंग गलत हो रही, ठीक है। और जो ट्रेट ना दिखे, जनरली, जनरली नहीं दिखता है, जो ट्रेट जो आपने देखा फर्स्ट जनरेशन में दिखा ही नहीं, सेकंड जनरेशन में दिखता है, उसको हम कहते हैं रिसेसिव। ऐसे ही एलील भी दो तरह के होते हैं। अब एक एलील जो होता है वो डोमिनेंट होता है। देखो डोमिनेंट मतलब क्या होता है कि किसी दूसरे के ऊपर आप हक जमा सकते हो, ऐसा हो सकता है, ठीक है। जैसे तीन दोस्तों का मान लेते हैं एक ग्रुप है, उसमें से दो नॉर्मल रहते हैं, तीसरा वाला डिसीजन बनाता है, तो तीसरा वाला क्या है, डोमिनेंट है, है ना। जैसे हमारा जो है मान लीजिए कुछ खाने का मन है, जैसे हम क्या खा सकते हैं, जैसे हमें पनीर खाने का मन है, ठीक है, लेकिन हमारा और दूसरे वाले दोस्त का पनीर खाने का मन है, लेकिन तीसरा वाला दोस्त जो है वो डोमिनेंट है। अब वो कह रहा है कि नहीं हम लोग पाव भाजी खाएँगे, तो हम लोग क्या करेंगे, कहेंगे ठीक है चलो पाव भाजी खा लेते हैं। तो ये होता है डोमिनेंस, ठीक है। तो जो जीन होता है उसमें भी दो एलील होते हैं, एक एलील डोमिनेंट होता है, एक रिसेसिव होता है, ठीक है। अब ये चीजें बताई किसने कि एक रिसेसिव है, एक डोमिनेंट है, एक कैरेक्टर में दो ट्रेट है, एक रिसेसिव है, एक डोमिनेंट है, यही सब बताया मेंडल, ठीक है। तो एलील आपको समझ में आ गया, एलील क्या होता है, एक जीन के दो फॉर्म हो सकते हैं, एक जीन जो होता है वो दो अलग-अलग फॉर्म में हो सकता है, उसी को हम एलील कहते हैं। तो देखो known as allele, they are slightly different form of same gene, एक ही जीन के ये दो अलग-अलग फॉर्म हो सकते हैं, फॉर्म होते हैं, उन्हीं को हम एलील कहते हैं, ठीक है। अच्छा, जो हम एलील होता है उनको हम एक ही वर्ड से डिनोट करते हैं। जैसे हाइट का जो एलील है उसको हम कैपिटल टी और स्मॉल टी के तरफ से डिनोट करते हैं, ठीक है।
अच्छा, जब कैपिटल कैपिटल टी साथ में होंगे या स्मॉल स्मॉल टी साथ में होंगे तो हम कहेंगे होमोजाइगस कैरेक्टर है, यहाँ पे होमोजाइगस जीन है, ठीक है। अच्छा, कैपिटल टी और स्मॉल टी अगर साथ में होगा तो उसको हम हेटेरोजाइगस कहेंगे, ठीक है। तो देखो हाइट के लिए तीन तरह के कॉम्बिनेशन पॉसिबल थे, कैपिटल टी कैपिटल टी के साथ हो जाए, कैपिटल टी स्मॉल टी के साथ और स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ। अगर कैपिटल टी कैपिटल टी के साथ है तब तब प्लांट लंबा होगा, टॉल होगा, तो इसको यहीं पे लिख लेते हैं हम। अगर कैपिटल टी कैपिटल टी के साथ है, भाई दोनों डोमिनेंट है, दोनों सामने दिखेंगे तो प्लांट जो होगा वो टॉल होगा। अगर capital T small T T के साथ है तो कैपिटल टी वाला डोमिनेंट है, तो कैपिटल टी जो डोमिनेंट है वही शो करेगा, वही डिसीजन बनाएगा, और कैपिटल टी जो है वो टॉल दिखेगा। स्मॉल टी स्मॉल टी है, दोनों रेसेसिव है, तो दोनों क्या करेंगे, आपस में ही कर लेंगे और ये हो जाएगा, आ, मतलब डॉर्फ हो जाएगा, ठीक। तो ये तरीका होता है कॉम्बिनेशन बनाने का। हाँ, तो देखो यहाँ पे मेंडल का पहला लॉ प्रपोज हुआ, ठीक है, पहला लॉ। इन्होंने कहा कि in a pair of dissimilar factors, अगर एक पेयर बना हुआ है डी सिमिलर फैक्टर यानी अलग अलग जीन्स का, फैक्टर तो जीन ही होते हैं ना, अलग अलग जीन का एक पेयर है जिसमें एक डोमिनेंट करता है दूसरे को, और उसी को जो डोमिनेंट करता है उसको डोमिनेंट फैक्टर कहते हैं या डोमिनेंट एलील कहते हैं, और दूसरे वाले फैक्टर को यानी दूसरे वाले एलील को रेसेसिव एलील कहते हैं, ठीक है। और यहीं से हमारा पहला लॉ आता है लॉ ऑफ डोमिनेंस, मतलब दो पेयर होते हैं, एक एक कैरेक्टर्स के या एक जीन के दो पेयर होते हैं जिन्हें हम एलील कहते हैं, उसमें से एक डोमिनेंट होता है और एक रेसेसिव होता है, ठीक है। इन दिस केस, इस केस में कैपिटल टी जो होता है वो डोमिनेंट है और स्मॉल टी जो है वो रेसेसिव है, ठीक है। अच्छा, क्योंकि हमने सिर्फ एक ही कैरेक्टर को यहाँ पे एनालाइज किया है, एक ही कैरेक्टर को पढ़ा है जो कि हाइट है, है ना, टॉल या फिर डॉर्फ, ये हाइट ही है, तो एक ही कैरेक्टर को क्योंकि पढ़ा गया है तो इसीलिए हम मोनो हाइब्रिड क्रॉस कहते हैं, ठीक है। तो कैपिटल टी कैपिटल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी का जो क्रॉस है ये एक मोनो हाइब्रिड क्रॉस है, ठीक है। देखो हर एक चीज पढ़ने की जरूरत नहीं है, इसीलिए मैं पॉइंट ठीक लगवा रहा हूँ, उनको आप अच्छे से पढ़ना, ठीक है। हम्म, अब दूसरा लॉ आता है, तो पहला लॉ आपने समझ लिया डोमिनेंट लॉ ऑफ डोमिनेंस, जिसमें कहता है एक लॉ जो है एक डोमिनेंट एलील जो है दूसरे पे डोमिनेंट होगा, ठीक है। अब दूसरा लॉ यहाँ से शुरू होता है। देखो जब गैमीट प्रोडक्शन होता है, भाई प्लांट जो होता है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गैमीट बनता है। जब गैमीट बनता है तो जो एलील्स होते हैं पेरेंट्स के वो सेपरेट करते हैं, इसी को कहा जाता है सेग्रीगेट कहते हैं। तो सेपरेट और सेग्रीगेट दोनों एक ही टर्म है, सेपरेट मतलब अलग होना, सेग्रीगेट मतलब भी अलग होना। तो जो पेरेंट्स में जो एलील्स हैं वो अलग अलग हो जाते हैं और सिर्फ एक ही एलील ट्रांसफर किया जाता है एक गैमीट में। तो एक गैमीट में एक एलील डाला जाता है, पेरेंट्स के जो एलील होते हैं वो अलग होते हैं और एक जो है एलील जो है एक गैमीट में डाला जाता है, ठीक है। ये जो एग्रीगेशन सेग्रीगेशन हुआ एलील्स का, ये रैंडम प्रोसेस होती है, तो एक 50% चांस होता है किसी एक गैमीट का एक एलील के अंदर होने का, ठीक है। तो आप बेसिकली इसको इस तरीके से समझो कि ये पेरेंट है, ठीक है, और इसमें जो है कैपिटल टी और स्मॉल टी वाला जीन है, ठीक है, मान लेते हैं। अब कैपिटल टी और स्मॉल टी वाला जीन जब इसका गैमीट बनेगा, मान लेते हैं ये दो गैमीट बन गए, ठीक है, तो ये पहले वाले गैमीट में कैपिटल टी जाएगा या स्मॉल टी जाएगा, इसका 50-50 चांस है। दूसरे वाले में भी गैमीट में कैपिटल टी जाएगा या स्मॉल टी जाएगा, इसका 50-50 चांस है। तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है, there is a fifty percent chance, fifty percent chance of a gamete containing either allele, either मतलब कोई भी एक, उन दोनों में से कोई भी एक एलील का कंटेन करने का 50% चांस होता है, ठीक है। अच्छा, और यहीं पे आपको यही टी टी वाला जो अभी मैंने एग्जांपल यहाँ पे आपको दिखा रखा है, ये वाला, वही आपको यहाँ पे दिखाया गया, यहाँ पे इस जगह पे बताया गया, ठीक है, तो पढ़ने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे हेट्रोजाइगस भी बता दिया गया, कैपिटल टी स्मॉल टी होगा तो हम हेट्रोजाइगस कहेंगे। जब दोनों एलील एक ही तरह के होंगे तो हम होमोजाइगस कहेंगे, जो दोनों एलील अलग-अलग होंगे तो हेट्रोजाइगस कहा जाएगा, ठीक है। अच्छा, जो प्लांट्स का इस, अ, क्रॉस कराया जाता है उसको पनेट स्क्वायर के थ्रू कराया जा सकता है, जो कि आपको यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। तो पनेट स्क्वायर में क्या किया जाता है, जो गैमीट्स होते हैं उसको आप इस साइड में और इस साइड में लिख लेते हैं और इसके हिसाब से आप बना सकते हैं। देखो कैपिटल टी कैपिटल टी है तो यहाँ पे जो पहला, अ, स्क्वायर है इसमें कैपिटल टी कैपिटल टी आ गया। दूसरा स्क्वायर इसकी बात करें तो यहाँ से स्मॉल टी आया और यहाँ से कैपिटल टी आया तो कैपिटल टी स्मॉल टी हो गया, ठीक है। ऐसे यहाँ कैपिटल टी स्मॉल टी, यहाँ स्मॉल टी स्मॉल टी। और देखो यहाँ पे लिखा हुआ है फिनोटिपिक रेशियो, मतलब जो हमें सामने से दिख रहा है, हमें दिख रहा है कि तीन टॉल है और दो ड्वार्फ है, सॉरी एक ड्वार्फ है, ठीक है। तो फिनोटिपिक रेशियो क्या है, थ्री इस टू वन। लेकिन यहीं पे देखो लिखा हुआ है, अ, जीनोटिपिक रेशियो, एक सेकंड रुक जाओ, यहीं पे आपके सामने लिखा हुआ है जीनोटिपिक रेशियो। जीनोटिपिक रेशियो में देखो हमारे पास तीन तरह के कॉम्बिनेशन बने हैं। एक कॉम्बिनेशन बना है कैपिटल टी कैपिटल टी का, एक कॉम्बिनेशन बना है स्मॉल टी स्मॉल टी का, और एक हाइब्रिड बना हुआ है इस कैपिटल टी और स्मॉल टी का, ठीक है। तो दो होमोजाइगस है लेकिन एक हेटेरोजाइगस है, और इनका जीनोटिपिक रेशियो क्या है, कैपिटल टी कैपिटल टी वाला जीन वन है, स्मॉल टी स्मॉल टी वाला वन है और कैपिटल टी स्मॉल टी वाला टू है। तो one is to two is to one ये मोनो हाइब्रिड क्रॉस का जीनोटिपिक रेशियो होता है। फिनोटिपिक रेशियो क्या होता है, थ्री इस टू वन। तो हमने देखा था कि हमने देखा था देखो तीन प्लांट जो है टॉल थे, हमने ये देखा था ना कि तीन जो है टॉल, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है तीन प्लांट टॉल थे, तो तीन कौन से टॉल है, ये भी टॉल होगा क्योंकि कैपिटल टी कैपिटल टी है, और ये भी टॉल होगा क्योंकि कैपिटल टी स्मॉल टी है। तो कैपिटल टी डोमिनेंट है तो टोटल तीन प्लांट हमारे पास टॉल आ गए, और ये स्मॉल टी स्मॉल टी है तो ये ड्वार्फ आएगा, ठीक है। तो जीनोटिपिक रेशियो कैसे निकलता है वो आप देखो, जीनोटिपिक रेशियो यही पनेट स्क्वायर बना के आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो जो पनेट स्क्वायर है ये एक ब्रिटिश के जेनेसिस्ट से, जेनेसिस्ट थे, जिनका नाम है रिग, रेगिनाल्ड सी पनेट, इन्होंने दिया था, ठीक है। जरा अजीब सा नाम होता है। अब यहाँ पे कुछ खास नहीं है, ठीक है, इस पूरे में आपको कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक, जो पढ़ना था मैंने पढ़ा दिया।
अब बाकी चीजें यहाँ पे भी समझा रखी हैं कि कहाँ, देखो पनेट स्क्वायर से हम देख सकते हैं कि वन फोर्थ जो है वो कैपिटल टी कैपिटल टी था, वन हाफ जो है वो small capital T small T था और one fourth small T small T था, ठीक है। वन टू वन का रेशियो जो है one S two two S two one का रेशियो वही यहाँ पे समझाया जा रहा है कि कैसे आया था, ठीक है, जो कि आपको पनेट स्क्वायर सामने दिखता है उसी से आप निकाल सकते हो। अच्छा, यहाँ पे एक चीज दिखा रखी है कि मेंडल ने मैथ का जो यूज था वो कहाँ कर रखा था। तो जो वन इस टू वन का रेशियो है, देखो हमारा रेशियो क्या है, जीनोटिपिक रेशियो, जीनोटिपिक रेशियो क्या आया था one is to two is to one. इसी one is to two is to one को रेशियो को इन्होंने यहाँ पे लिख रखा है one by four ratio one by two ratio one by four. मतलब ये दोनों रेशियो सेम क्यों है, क्योंकि देखो आप चार से मल्टीप्लाई कर दो इन तीनों में, तो चार से जब इसमें आप मल्टीप्लाई करोगे, जब चार से आप इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो वन बन जाएगा, है ना, फोर फोर कट जाएगा। चार से आप इसमें मल्टीप्लाई कर दोगे टू टू या फोर यानी टू बन जाएगा। चार से आप इसमें मल्टीप्लाई कर दोगे तो वन बन जाएगा। तो इस रेशियो को हम वन फोर वन टू और वन बाई फोर के हिसाब से लिख सकते हैं, जो कि यहाँ पे लिखा गया है। The one by four ratio one by two ratio one by four of capital T capital T small T और small T small T is mathematically condensable, ठीक है, mathematically condensable in the form of binomial expression A X plus B Y का होल स्क्वायर। अब देखो ये एक्सप्रेशन जो है मैथ वाले जानते होंगे, ए एक्स प्लस बी वाई का होल स्क्वायर बाइनोमियल एक्सप्रेशन इसे कहते हैं। इसको यूज करके हम ये रेशियो ला सकते हैं, ये जीनोटाइप वाला रेशियो जो हमने लिखा हुआ है, ठीक है। कैसे लाएँगे, अब यहाँ पे देखो ए और बी जो है ये आपकी फ्रीक्वेंसी को दिखाता है कि कितने एलील्स जो है, कितने गैमेट जो है वो कैपिटल टी वाले होंगे, कितने गैमेट स्मॉल टी वाले होंगे। और आपने देखा कि 50% चांस होते हैं कैपिटल टी या स्मॉल टी जाने के, तो ए और बी का जो आ, मतलब वैल्यू होगी वो हाफ आ जाएगी, हाफ हाफ दोनों की, क्योंकि इक्वल चांसेस है ना, तो 50% इसकी 50% इसकी, तो one by two one by two A B की वैल्यू होगी, ठीक है। एक्स वाई हमारे एलील्स हैं, जहां पे यहाँ पे कैपिटल टी और स्मॉल टी लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि हम हाइट की बात कर रहे हैं तो एक्स की जगह पे कैपिटल टी और वाई की जगह पे स्मॉल टी लिखेंगे। अब यहाँ पे NCERT ने आपको सॉल्व करके भी दिखाया, देखो half capital T plus half small T का होल स्क्वायर किया है, ठीक है। फिर यहाँ पे इनको को मल्टीप्लाई किया और यहाँ पे आपका रेशियो आ गया, देखो one by four capital T capital T, one by two capital T small T और one by four capital T capital T, जो कि हमारा ये वाला रेशियो है। तो देख रहे हो मैथमेटिक्स का यहाँ पे यूज किया आ, मतलब मेंडल ने biology के अंदर, ठीक है। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखो, देखो जो जीनोटाइप के रेशियो होते हैं, जीनोटिपिक रेशियो जो होते हैं वो हम कैलकुलेट कर सकते हैं मैथमेटिक्स को यूज करके, जो कि अभी हमने ऊपर किया, ठीक है। हालाँकि जीनोटिपिक कंपोजिशन हम नहीं, सामने से पेड़, एक पेड़ को देख के हम नहीं बता सकते भाई एक पेड़ टॉल है, अगर ऐसा एक पेड़ खड़ा हुआ है, ठीक है, ये लंबा पेड़ है, तो ये कैपिटल टी कैपिटल टी भी हो सकता है और ये कैपिटल टी स्मॉल टी भी हो सकता है, दोनों केस में टॉल है। तो हम हम इस पेड़ को देख के ये नहीं बता सकते कि ये पेड़ कैपिटल टी कैपिटल टी वाला है और कैपिटल टी स्मॉल टी वाला है, ठीक है। इसके लिए हमें करना होता है टेस्ट क्रॉस, अगर हमें ये जानना है कि ये किस जीनोटाइप का है, कैपिटल टी कैपिटल टी वाले का या कैपिटल टी स्मॉल टी वाले का है।
तो जीनोटाइप टेस्ट क्रॉस करना होता है और टेस्ट क्रॉस में हम क्या करते हैं, आ, हम डोमिनेंट फिनोटाइप को, जो डोमिनेंट वाला फिनोटाइप है उसका क्रॉस कराते हैं रिसेसिव पेरेंट के साथ, ठीक है। और रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस करने पे दो ऑप्शन आते हैं जो कि मैं यहाँ पे आपको फिगर में दिया हुआ है, दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमने टेस्ट क्रॉस किया, ये टेस्ट क्रॉस है जिसको बैक क्रॉस भी कभी-कभी कहा जाता है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, जो प्रोजेनी होती है उसका क्रॉस कराते हैं पेरेंट के साथ। तो यहाँ पे उल्टा जनरेशन में क्रॉस हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो डोमिनेंट फिनोटाइप है, मतलब मान लेते हैं ये टॉल प्लांट है, ठीक है। यहाँ पे कलर के बेसिस पे कहा गया है, कलर, डोमिनेंट कलर कौन सा होता है, या वायलेट कलर है ना, पी प्लांट में डोमिनेंट वायलेट कलर होता है। तो ये डोमिनेंट फिनोटाइप है, हमने डोमिनेंट प्लांट ले लिया, ठीक है। इसका जीनोटाइप हमें नहीं पता है, है ना। ये कैपिटल टी कैपिटल भी हो सकता है, टी भी हो सकता है और कैपिटल टी स्मॉल टी भी हो सकता है, दोनों के केस में ये लंबा होगा, ठीक है। अ, या फिर ये देखो यहाँ पे डब्ल्यू देखा रखा है कि ये W W capital W capital W भी हो सकता है और स्मॉल डब्ल्यू भी स्मॉल डब्ल्यू हो सकता है। अच्छा, अगर ये कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू रहा तो इसका जो होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट्स के साथ क्रॉस कराया जाएगा, है ना। देखो यहाँ पे होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट है, तो हम डोमिनेंट फिनोटाइप का रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस करा रहे हैं। तो रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस करने पे अगर सारे फ्लावर वायलेट आ जाएं तो जो अननोन फ्लावर है वो होमोजाइगस डोमिनेंट है, यानी ये कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू है, ठीक है। अगर रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस करने पे आधे फ्लावर जो होते हैं वायलेट है और आधे फ्लावर व्हाइट है, यानी आधे डोमिनेंट है और आधे रिसेसिव है, तो उस केस में जो अननोन फ्लावर है वो हेटेरोजाइगस है, यानी कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू है, ठीक है। इसी को आप टी टी के कंपैरिजन में कह सकते हो, ठीक है। अगर सारे प्लांट्स टॉल आते हैं तो कैपिटल टी कैपिटल टी होता, अगर आधे प्लांट टॉल होते आधे प्लांट डॉर्फ होते तो स्मॉल टी और कैपिटल टी स्मॉल टी होता, ठीक है। तो ये होता है टेस्ट क्रॉस, जिसमें हम जीनोटाइप निकाल सकते हैं फिनोटाइप को देख के, ठीक है। और इसमें क्रॉस किसके बीच में कराया जाता है, डोमिनेंट फिनोटाइप को क्रॉस कराया जाता है रिसेसिव पेरेंट के साथ, ठीक है। हाँ, अब देखो मेंडल के नियम दे रखे हैं आपको, principle of laws of inheritance, जिसमें पहला लॉ जिसे लॉ ऑफ डोमिनेंस कहते हैं और दूसरा लॉ जिसे लॉ ऑफ सेग्रीगेशन कहते हैं। लॉ ऑफ डोमिनेंस सबसे पहले पढ़ते हैं। लॉ ऑफ डोमिनेंस क्या कहता है कि जो कैरेक्टर्स होते हैं वो कंट्रोल किए जाते हैं फैक्टर्स के द्वारा, या इसी फैक्टर को आगे चल के जीन कहा गया, तो कैरेक्टर्स जीन के द्वारा कंट्रोल किए जाते हैं। जो ये जीन्स है ये पेयर में होते हैं, जिन्हें हम एलील कहते हैं, है ना। एक जीन में दो पेयर नॉर्मली होते हैं जिन्हें हम एलील कहते हैं, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं लेकिन हमने दो एलील रखे हैं, ठीक है। तो फैक्टर्स पेयर में होते हैं। अच्छा, dissimilar factor of pair, अगर एक जो पेयर है वो अलग अलग है, जैसे capital T small T, capital T small T, ये वाला पेयर है, तो उसमें एक मेंबर जो होता है वो डोमिनेंट करता है अदर वाले पे, तो एक मेंबर यानी कैपिटल टी यहाँ पे डोमिनेंट है और स्मॉल टी रिसेसिव है, तो एक डोमिनेंट करता है दूसरे वाले पे, यही चीज लिखा हुआ है। और यही लॉ ऑफ डोमिनेंस है। मेन जो तीसरा पॉइंट है, यही तीसरा पॉइंट मेनली आपको लॉ ऑफ डोमिनेंट के बारे में बताता है कि एक मेंबर जो है वो दूसरे पे डोमिनेट करता है, ठीक है, डोमिनेट करता है।
दूसरा है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। सेग्रीगेशन मतलब सेपरेट करना, ठीक है। तो देखो allele do not show any blending, allele के अंदर ब्लेंडिंग नहीं होती है, या फिर प्लांट टॉल होगा या फिर डॉर्फ होगा, कोई बीच की हाइट का प्लांट नहीं पाया जाएगा, इसी को कहते हैं allele do not show any blending, यही मतलब है, ठीक है। अच्छा, तो देखो during gamete formation factors और allele of a pair segregate from each other, मतलब जो एलील होते हैं वो सेग्रीगेट, सेग्रीगेट यानी सेपरेट हो जाते हैं, कैपिटल टी वाला अलग हो जाएगा और स्मॉल टी वाला अलग हो जाएगा, ठीक है। किस समय पे? गैमेट फॉर्मेशन के जैसे, गैमेट फॉर्मेशन के टाइम पे। और एक गैमेट जो है वो एक एक ही फैक्टर ले पाएगा, एक ही एलील एक, उसमें जाएगा, ठीक है। तो ये हो सकता है कैपिटल टी वाला आधे में चला जाए और स्मॉल टी वाला आधे में चला जाए, तो एक गैमेट के अंदर एक ही फैक्टर जाएगा दोनों में से, और यही होता है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, ठीक है। तो गैमेट के फॉर्मेशन के टाइम पे दोनों फैक्टर सेपरेट हो जाते हैं, इसी को कहते हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, ठीक है। अच्छा, अब एक पॉइंट आता है इनकम्प्लीट डोमिनेंस का, जो कि बेसिकली मेंडल के लॉस को थोड़ा सा गलत बता देता है, ठीक है। तो देखो हम कह रहे थे कि ब्लेंडिंग नहीं होती, मतलब जो आ, हमारे क्या कहते हैं फैक्टर्स होते हैं वो मिलते नहीं, या फिर कैपिटल टी होगा मतलब या फिर टॉल प्लांट होगा या डॉर्फ प्लांट होगा, बीच की हाइट का कोई प्लांट नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पे इनकम्प्लीट डोमिनेंस में यही प्रॉब्लम होती है। यहाँ पे देखो एक प्लांट दे रखा है जिसका नाम है डॉग फ्लावर, यहाँ पे कहीं लिखा होगा, हाँ, जिसका नाम है स्नैपड्रैगन। स्नैपड्रैगन जिसको डॉग डॉग फ्लावर भी कहा जाता है, कहीं लिखा होगा आगे देखेंगे हम, ठीक है। तो स्नैपड्रैगन में जो होता है दो तरह के फ्लावर होते हैं, जो रेड फ्लावर होता है कैपिटल आर कैपिटल आर, ये डोमिनेंट होता है, और व्हाइट वाला रिसेसिव होता है जिसे स्मॉल आर स्मॉल आर लिखा जाता है। अब ये पहली जनरेशन है, पेरेंट जनरेशन जिसे कहा गया, इसके गैमेट बनते हैं कैपिटल आर और स्मॉल आर, इनकी जब क्रॉसिंग कराई जाती है तो देखो पिंक कलर के फ्लावर आ गए। अब देखो यहाँ पे ना रेड कलर का फ्लावर दिखा ना व्हाइट कलर का, कलर का फ्लावर दिखा, बल्कि एक तीसरा फ्लावर आ गया, और इसीलिए हम कह रहे हैं यहाँ पे ब्लेंडिंग हो गई। तो हमने क्या बताया था, उन्होंने क्या बताया था मेंडल ने कि ब्लेंडिंग नहीं होती है, तो ब्लेंडिंग को यहाँ पे उन्होंने कहा था कि नहीं होती, लेकिन यहाँ पे हो गई, तो यहाँ पे मेंडल गलत हो गए, ठीक है। तो यहाँ पे एफ वन जनरेशन में हमें पेरेंट्स में से कोई भी नहीं दिखा, हमें एकदम अलग ही कलर दिख गया जो कि पिंक कलर है, ठीक है। अब एफ टू जनरेशन में क्या होगा, एफ टू जनरेशन में देखो तीन तरह के जीनोटाइप मिले यहाँ पे, मतलब फिनोटाइप मिले, जीनोटाइप मिले, जो भी आप कह लो। यहाँ पे कैपिटल आर कैपिटल आर मिला जो कि डोमिनेंट है, जो कि पेरेंट के तरह है। स्मॉल आर स्मॉल आर मिला जो कि यहाँ पे रिसेसिव है और ये भी पेरेंट की तरह है ना, ये पेरेंट की तरह है, ये डोमिनेंट और रिसेसिव। लेकिन जो capital R small R capital R small R वाला जीनोटाइप है, ये दोनों देखो यहाँ पे पिंक फ्लावर वाले आ गए। तो ये हम कहते हैं, इसको हम कहते हैं इनकम्प्लीट डोमिनेंस। इनकम्प्लीट क्यों है? क्योंकि ना पेरेंट्स की तरह, किसी भी पेरेंट की तरह ये फ्लावर्स नहीं दिख रहे हैं, तो यहाँ पे इनकम्प्लीट डोमिनेंट है। और देखो यहाँ पे फिनोटिपिक रेशियो हो गया one is to two is to one. पहले फिनोटिपिक रेशियो का क्या आता था, जब कैपिटल टी स्मॉल टी वाला हम करते थे तो phenotypic ratio one three is to one आता था, क्योंकि वहां पे कोई भी
ब्लेंडिंग नहीं हुई थी, है ना। वहां पे सिर्फ दो तरह के प्लांट थे, एक तो डॉल टॉल था, एक डॉर्फ था। तो थ्री टॉल रहते थे, एक डॉर्फ रहता था। लेकिन यहाँ पे ब्लेंडिंग हो गई तो इस वजह से one is to two is to one आ गया। यहाँ पे जीनोटिपिक रेशियो भी one is to two is to one है, क्योंकि देखो तीन ही तरह के एलील है, कैपिटल आर कैपिटल आर वाला एक है, स्मॉल आर स्मॉल वाला एक है और कैपिटल आर स्मॉल वाला दो है, जो कि यहाँ पे दिखा है। तो यहाँ पे देखो इनकम्प्लीट डोमिनेंस में काफी बार पूछा जाता है कि कौन सा रेशियो जो होता है वो आ, क्या कहते हैं चेंज हो जाता है। तो फिनोटिपिक रेशियो जो है वो चेंज हो जाता है, और यहाँ पे फिनोटिपिक रेशियो और जीनोटिपिक रेशियो दोनों
एक ही तरह के आ जाते हैं, one is to two is to one, ठीक है।
यहाँ पे एग्जांपल में आपको देखो स्नैपड्रैगन दिखाया भी गया है, है ना, पिंक कलर के, रेड कलर के फ्लावर आपको दिखा रखे हैं, यहाँ पे पिंक कलर के फ्लावर भी दिखा रखे हैं। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है F1 has a phenotype that did not resemble either of the two parents and was in between the two. जो F1 का फिनोटाइप आया वो दोनों पेरेंट्स से नहीं मिलता जुलता था, बल्कि उन दोनों के बीच में कोई कलर था, है ना, कोई उन दोनों के बीच में कोई किसी तरह का कैरेक्टर था। एक एग्जांपल इसका दे रखा है डॉग फ्लावर, जिसे हम स्नैपड्रैगन या फिर एंटी राइनम स्पीसीज कहते हैं। तो तीनों नाम है आपके सामने। डॉग फ्लावर मैंने बोला था, स्नैपड्रैगन काफी ज्यादा फेमस है, और एंटी राइनम स्पीसीज भी पूछा जाता है, तो तीनों याद रखना है, तीनों एक ही फ्लावर है, है ना। अच्छा, तो यहाँ पे वही बताया गया कि कैपिटल आर कैपिटल आर में अगर स्मॉल आर स्मॉल का क्रॉस कराया जाता है तो कैपिटल आर स्मॉल आर मिलता है, जो कि पिंक कलर का होता है, चूंकि मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ा दिया है तो इसको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब देखो explanation of concept of dominance, dominant क्यों आता है ये एक्सप्लेन किया गया है, है ना, कोई एक एलील क्यों डोमिनेंट होता है दूसरे पे, ये एक्सप्लेन किया गया है। तो अब देखो किसी भी जीन की दो कॉपी होती है, there are two gene, two copies of a gene, जिसे हम एलील कहते हैं, ठीक है। अब ये जो एलील्स होते हैं ये हमेशा आइडेंटिकल नहीं होते हैं, ये हेटेरोजाइगोट, मतलब they not need not to be identical, ये हमेशा एक जैसे नहीं हो सकते, ये हेटेरोजाइगोस भी हो सकते हैं, है ना भाई। कैपिटल टी और स्मॉल टी भी पाया जाता है, कैपिटल टी कैपिटल टी भी पाया जाता है, स्मॉल टी स्मॉल टी भी पाया जाता है। तो एलील जो होते हैं वो हेटेरोजाइगस होमोजाइगस दोनों तरह के होते हैं, ठीक है। अगर कुछ चेंज हो गया एलील में, जिसको हम म्यूटेशन के फॉर्म में देख सकते हैं, ठीक है, आगे हम चैप्टर्स में पढ़ेंगे। अगर उस एलील में कुछ चेंज हो गया तो उस एलील की वजह से जो इंफॉर्मेशन प्रोड्यूस हो रही है वो भी बदल जाएगी। भाई एलील क्या है? एलील एक जीन है। जीन क्या है? जीन डीएनए है। डीएनए ही मिलकर जीन बनाता है। तो जीन जो होता है वो एक्चुअली एक डीएनए है, और डीएनए ही तो इंफॉर्मेशन कंटेन करता है हमारी बॉडी के बारे में। हमारे पास दो आंखें होगी, दो कान होंगे, ये कि, किसने बताया? ये डीएनए बताया, है ना। तो डीएनए जो होता है अगर उसके इंफॉर्मेशन में कुछ चेंज हो जाए तो उसमें तीन चीजें हो सकती हैं। डीएनए में चेंज हो जाए, आप कह लो एलील में चेंज हो जाए या जीन में चेंज हो जाए, तीनों एक ही चीज है, ठीक है। तो उसमें क्या क्या हो सकता है? हो सकता है कि एक नॉर्मल या फिर लेस एफिशिएंट एंजाइम का फॉर्मेशन हो, ठीक है, मतलब एक ऐसे एंजाइम बने जो कि नॉर्मल हो, या फिर हो सकता है एंजाइम जो बने वो उतना अच्छा नहीं है लेकिन फिर भी काम कर रहा है अपना, ठीक है। देखो क्या होता है, यहाँ पे एक चीज बता दे, जो हमारा जीन होता है वो एक्चुअली क्या है? जीन जो होता है वो एक्चुअली है क्या? डीएनए, ठीक है। डीएनए से आरएनए बनता है और आरएनए से प्रोटीन बनता है। अब ये प्रोटीन के कई सारे काम हैं। जो एक एंजाइम होता है वो एक्चुअली प्रोटीन ही होता है, है ना। एक दो एंजाइम होते हैं उनको छोड़ के बाकी सारे एंजाइम जो होते हैं प्रोटीन होते हैं। इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है नॉर्मल या फिर लेस एफिशिएंट एंजाइम, तो यहाँ पे एंजाइम का फॉर्मेशन बताया गया है। तो देखो हो सकता है कि अगर जीन में यानी डीएनए में चेंज हो जाए तो जो प्रोटीन या एंजाइम बने वो एंजाइम कम एफिशिएंट हो या फिर नॉर्मल हो। अच्छा, एफिशिएंट कम है या फिर नॉर्मल है, काम तो सही कर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं होगी। आपके दो हाथ थे अभी भी दो हाथ दिखेंगे, ठीक है।
हो सकता है एक नॉन फंक्शनल एंजाइम बन जाए, डीएनए में चेंज हुआ, मान लेते हैं म्यूटेशन हुआ और जो एंजाइम बना वो काम ही नहीं कर पा रहा है। अब क्या होगा, अगर एंजाइम नहीं काम कर पा रहा है तो इन्फॉर्मेशन डिस्ट्रॉय हो गई, डिस्ट्रॉय हो गई तो आपके एक हाथ हो सकता है हो, एक हाथ खत्म हो जाए, ठीक है। लेकिन इतना बड़ा मतलब म्यूटेशन नहीं होता है, बहुत ही छोटे लेवल पे म्यूटेशन होता है, ठीक है, लेकिन मैं बता रहा हूँ, ठीक है, समझ में अच्छे से आएगा आपको। तो दो चीजें ऐसे पढ़ ली हमने, नॉर्मल हो सकता है, नॉन फंक्शनल हो सकता है, और या फिर एंजाइम बने ही ना, एंजाइम बने ही ना यानी प्रोटीन बन ही ना पाए, आरएनए ही प्रोसेस में रह जाए, तो इस, इससे भी क्या होगा, वही होगा कि इंफॉर्मेशन आगे नहीं बढ़ पाई। तो ये जो तरीके होते हैं इन तीनों की वजह से हमारे जो जीन होता है उसमें अलग-अलग तरह के चेंजेस देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, पहले केस में जो एलील बना हुआ है वो, अ, अनमॉडिफाइड एलील की तरह, मतलब नॉर्मल बना हुआ है ना भाई, नॉर्मल बना है या फिर थोड़ा सा कम अच्छा बना हुआ है, थोड़ा सा कम मतलब उसका प्रोडक्शन कम है, एंजाइम को थोड़ा कम प्रोड्यूस कर पा रहा है, तो अनमॉडिफाइड एलील यानी जो पहले, अ, एलील था उसी तरह से थे, और इसीलिए ये सेम फिनोटाइप या ट्रेट प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। हमारे पास दो हाथ है, दो ही रहेंगे, सेम जैसे पहला था वही हुआ, ठीक है, ये पहला केस था। दूसरे केस में एक नॉन फंक्शनल एंजाइम बना हुआ है या फिर नो फंक्शन, नो एंजाइम बना हुआ है। दोनों चीजों में अगर नॉन फंक्शनल मतलब ऐसा एंजाइम जो कि काम ही ना कर पाए या फिर एंजाइम बने ही ना, इस केस में जो फिनोटाइप है वो इफेक्ट हो जाएगा। हमारे दो हाथ थे, हो सकता है एक ही बचे या हो सकता है एक भी ना बचे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो जो इंपॉर्टेंट चीज बताई गई है वो ये आखिरी लाइन है कि recessive trait is seen due to non functional enzyme और नो एंजाइम एट ऑल। अगर कोई फंक्शनल एंजाइम नहीं बना या फिर एंजाइम बना ही नहीं है तो उस केस में रिसेसिव ट्रेट दिखता है। तो आपको डोमिनेंट और रिसेसिव का, अ, वो पता चल गया, ठीक है। अगर पहला केस है, ये अगर पहला वाला केस है, इस केस में, इस केस में आपको सही से, अ, डोमिनेंट ट्रेट देखने को मिलेगा, लेकिन इन दोनों केस में सेकंड और थर्ड में आपको रिसेसिव मिलेगा क्योंकि एंजाइम या फिर काम नहीं कर पा रहा है या फिर एंजाइम बना ही नहीं, ठीक है। अब आओ मेंडल के लॉस का एक और, अ, अपवाद है, एक और एक्सेप्शन है जिसे हम कोडोमिनेंस कहते हैं। हमने एक पढ़ लिया इनकम्प्लीट डोमिनेंस, एक हम पढ़ रहे हैं कोडोमिनेंस। कोडोमिनेंस में क्या होता है, जो, अ, जो एफ वन जनरेशन में जो बच्चे पैदा होते हैं वो दोनों पेरेंट्स की तरह होते हैं, रिसेंबल्स बोथ पेरेंट, है ना, दोनों पेरेंट की तरह होते हैं। एबीओ ब्लड ग्रुपिंग जो होता है ये एक बहुत अच्छा एग्जांपल है, अ, कोडोमिनेंस का। अब यहाँ पे देखो जितनी भी चीजें लिखी हुई है यहाँ पे वो एक्चुअली यहाँ पे फिगर में दे रखी है, तो फिगर में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो कोडोमिनेंस कहाँ से देखने को मिलता है, देखो जैसे कि आई ए वाला जो जीन है, देखो आई जीन होता है एक जो कि हमारे ब्लड ग्रुप को कंट्रोल करता है। आई जीन के तीन एलील होते हैं, यहाँ पे दिया होगा, देखो हाँ, gene I has three alleles, I A, I B और स्मॉल आई। तो ये तीन एलील होते हैं आई जीन के, और यही आई जीन जो होता है ये हमारे ब्लड ग्रुप को कंट्रोल करता है। अब मान लेते हैं ये सेकंड वाला केस देखो, हम मान लेते हैं कि एक जगह आई ए वाला एलील हमें मम्मी से मिला, आई बी हमें पापा से मिला। तो हमारे पास एलील का कॉम्बिनेशन क्या हो गया, capital I A capital I B, ठीक है। तो आई ए आई बी हमारे पास आ गया। जब हमारे पास आई ए आई बी आता है तो हमारे पास हमने पता था, हमने पढ़ा था कि दोनों में से एक डोमिनेंट होना चाहिए, एक रिसेसिव होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे देखो दोनों के दोनों शो हो रहे हैं, ए भी दिख रहा है और बी भी दिख रहा है, तो यहाँ पे डोमिनेंट रिसेसिव का कॉन्सेप्ट फेल हो गया। ऐसे ही देखो अगर मम्मी से मान लेते हैं बी आया, पापा से ए आ गया, फिर से हमारे पास आई ए आई बी आ गया और फिर से हमारे पास ए बी ब्लड ग्रुप मिला। ए बी मतलब हमारे पास अगेन हमारे पास दोनों के दोनों एलील जो है वो शो कर रहे हैं, जबकि यहाँ पे एक डोमिनेंट होना चाहिए, एक अ, मतलब रिसेसिव होना चाहिए। तो देखो दोनों केस में हमारा जो लॉ ऑफ डोमिनेंस है वो खराब जाता है। अच्छा बाकियों के केस में देखो ऐसा नहीं है, देखो बाकी के केस में जैसे इस केस में देखो, जैसे इस केस में देखो आई ए हमें मिला मम्मी से, आई ए पापा से मिला, आई ए आई ए आया और ए ही आया, ठीक है। तो इसमें कोई बात नहीं है क्योंकि होमोजाइगस है तो भाई वही जनरेट ही होगा, ठीक है। यहाँ पे देखो आई ए मिला पेरेंट वन से, स्मॉल आई मिला दूसरे से, स्मॉल आई रिसेसिव है, ठीक है। कैपिटल I small आई यहाँ पे मिला, कैपिटल आई ए और स्मॉल आई मिला और इस ये कैपिटल ए मिला, और यहाँ पे लॉ ऑफ डोमिनेंस काम कर रहा है। क्यों? क्योंकि देखो एक वो हो गया, क्या कहते हैं, एक डोमिनेंट हो गया, एक रिसेसिव हो गया, तो यहाँ पे लॉ ऑफ डोमिनेंट काम कर रहा है, यहाँ पे भी लॉ ऑफ डोमिनेंस काम कर रहा है, यहाँ पे नहीं काम कर रहा है, यहाँ पे भी नहीं काम कर रहा है, यहाँ पे भी लॉ ऑफ डोमिनेंस काम कर रहा है, यहाँ पे भी काम कर रहा है और यहाँ पे भी काम कर रहा है, ठीक है। तो लॉ ऑफ डोमिनेंस हमारा किस केस में नहीं कर, काम कर रहा है, ए बी ब्लड ग्रुप जब बनेगा तो उस समय लॉ ऑफ डोमिनेंस फेल हो गया, को डोमिनेंस देखने को मिल रहा है हमें। को डोमिनेंस मतलब दोनों के दोनों हमें सामने दिख रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा को डोमिनेंस का टॉपिक है। अच्छा, एबीओ ग्रुप जो ब्लड ग्रुपिंग है ये एक और एग्जांपल है मल्टीपल एलील का। मतलब हमने देखा था कि किसी भी एक जो कैरेक्टर होता है उसके दो ट्रेट पाए जाते हैं, है ना, जैसे कैपिटल टी स्मॉल टी, ये दो एलील है। लेकिन अभी आपने देखा ब्लड ग्रुपिंग में आपको तीन एलील देखने को मिल रहे हैं, आई ए, आई बी और स्मॉल आई, तो तीन एलील देखने को मिल रहे हैं, तो इसे हम कहते हैं मल्टीपल एलील्स। तो देखो there are more than two, that is three alleles governing the same characters, और इसी को हम कहते हैं मल्टीपल एलील। तो एबीओ ब्लड ग्रुपिंग एक अच्छा एग्जांपल है को डोमिनेंस का, डोमिनेंस का और मल्टीपल एलील्स का, है ना, क्योंकि तीनों चीज देखने।
अच्छा, इस पैराग्राफ पे आओ अब। तो देखो नॉर्मली क्या होता है, जो एक जीन होता है वो एक ही इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, लेकिन कई बार क्या होता है कि एक जीन एक से ज्यादा इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है ऑर्गेनिज्म, मतलब कई बार ऐसा होता है कि एक जीन एक से ज्यादा इफेक्ट प्रोड्यूस कर सकता है। मतलब जैसे मान लेते हैं, मान क्या लेते हैं, इसको पढ़ लेते हैं, वही समझ में आ जाएगा। जैसे कि स्टार्च सिंथेसिस इन पी का केस दे रखा है, पी के अंदर जो है स्टार्च बनता है, और वो स्टार्च का साइज जो है वो कंट्रोल किया जाता है बी जीन से, जिसके दो एलील है, कैपिटल बी और स्मॉल ई, ठीक है। अगर कैपिटल बी कैपिटल बी होगा जो, तो जो स्टार्च का ग्रेन बनेगा वो बड़ा सा बनेगा, मतलब जो सीड है उसके अंदर आपको ज्यादा स्टार्च देखने को मिलेगा, बड़ा सा ग्रेन बनेगा स्टार्च का, ठीक है। अगर स्मॉल बी स्मॉल है तो जो स्टार्च का ग्रेन होगा वो छोटा सा होगा, स्मॉलर स्टार्च ग्रेन, ठीक है। अगर कैपिटल स्मॉल बी स्मॉल बी है, अगर कैपिटल बी स्मॉल बी है तो इंटरमीडिएट साइज का ग्रेन बनेगा, ठीक है।
तो ये एक कैरेक्टर तो हो गया जो कि बी जीन ने कंट्रोल किया। लेकिन ऐसा भी देखा जाता है कि जब कैपिटल बी कैपिटल बी का केस होता है, जब कैपिटल बी कैपिटल की बी का केस होता है, जो सीड बनते हैं वो राउंड होते हैं। लेकिन जब स्मॉल बी स्मॉल बी का केस होता है तो जो सीड बनते हैं वो रिंकल्ड बनते हैं। तो यहाँ पे देखो बी जीन दो चीजें कंट्रोल कर रहा है। एक तो स्टार्च ग्रेन का साइज कितना होगा, बड़ा होगा या छोटा होगा या इंटरमीडिएट साइज होगा। इसके अलावा जो आ, हमारा आ, क्या कहते हैं सीड है उसका शेप क्या होगा। अगर कैपिटल बी कैपिटल है तो सीड का शेप राउंड हो रहा है, कैपिटल स्मॉल बी स्मॉल है तो सीड का शेप रिंकल्ड हो रहा है, ठीक है। तो ये जो है अलग अलग आपके वो देख रखे हैं कि एक जीन जो है एक से ज्यादा कैरेक्टर्स को कंट्रोल कर रहा है, ठीक है। इसी के बारे में आप आगे पढ़ेंगे, पीलियोट्रॉपी नाम का टर्म होता है, ठीक है। तो अगर एक जीन एक से ज्यादा चीजों को कंट्रोल करे तो पीलियोट्रॉपी कहते हैं। अभी यहाँ पे लिखा नहीं है, आगे लिखा होगा तो हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज आखिरी में लिखी है, अगर स्टार्च ग्रेन साइज को हम कंसीडर करें तो इस एंगल से, इस एंगल से जो एलील होते हैं वो इनकम्प्लीट डोमिनेंस को शो करते हैं, ठीक है। क्योंकि जो कैपिटल बी स्मॉल बी बना हुआ है ये इंटरमीडिएट साइज है, जबकि उन्होंने क्या कहा था मेंडल ने कि ब्लेंडिंग नहीं होती है, या फिर बड़ा बनेगा या छोटा बनेगा, इंटरमीडिएट यानी बीच का साइज नहीं बनेगा, लेकिन यहाँ पे बीच का साइज बन रहा है। तो अगर स्टार्च ग्रेन सिंथेसिस को हम कंसीडर करें तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस हो रहा है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे एक और चीज है, अगर स्टार्च ग्रेन सिंथेसिस को हम कंसीडर ना करें, इसके अलावा सीड के शेप को कंसीडर करें तो कंप्लीट डोमिनेंस से कर रहा है, क्योंकि कैपिटल बी कैपिटल बी जो है राउंड को प्रोड्यूस कर रहा है, small B small B wrinkled को प्रोड्यूस कर रहा है, कैपिटल बी स्मॉल बी जो है वो राउंड को प्रोड्यूस करेगा, यहाँ पे दिया नहीं गया है लेकिन करेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज है किस एंगल से पूछा गया है। अगर आपको पूछा गया कि स्टार्च ग्रेन साइज को कंसीडर करो, इसके हिसाब से बताओ तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस है, ठीक है। इसी को हम पीरियोट्रॉपी कहते हैं, जब एक ही जीन एक से ज्यादा कैरेक्टर को कंसीडर मतलब कंट्रोल कर रहा हो, है ना। जब हमारे पास टी जीन था तो वो सिर्फ हाइट को कंट्रोल कर रहा था, है ना, कैपिटल टी स्मॉल टी बन रहे थे। लेकिन यहाँ पे जो बी जीन है ये हाइट को तो कंट्रोल कर ही रहा है, इसके अलावा स्टार्च ग्रेन के साइज को, हाइट सॉरी <laughs> जो बी जीन है ये स्टार्च ग्रेन के साइज को तो कंट्रोल कर ही रहा है, इसके अलावा जो सीड है उसके शेप को कंट्रोल कर रहा है, है ना, साइज ऑफ स्टार्च ग्रेन और शेप ऑफ क्या कहते हैं, शेप ऑफ सीड, है ना। तो इसको इरेज करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। अब हम आते हैं डाई हाइब्रिड क्रॉस में, यानी Inheritance ऑफ टू जीन। अब हम एक साथ में दो जीन को पढ़ेंगे। अभी हम एक साथ एक बार में एक ही जीन पढ़ रहे थे, जैसे हमने हाइट के बारे में पढ़ा। अब हम पढ़ेंगे एक साथ में दो जीन के बारे में पढ़ेंगे, एक ही साथ में हम दो को एनालाइज करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो भी चीज दे रखी है तो वो बहुत, ये पैराग्राफ जो है इसमें सब दे रखा है, काफी चीजें दे रखी है, लेकिन मेन चीज जो दे रखी है वो ये है, ठीक है। तो हम फिगर की बात करते हैं।
है ना, जो फिगर बता देता है वो पैराग्राफ में आपको देखने को सारी चीजें वहीं देखने को मिलेगी, लेकिन फिगर आपको बहुत समझना जरूरी है, फिगर से आसानी समझ में आएगा। तो देखो हमने पेरेंट्स को लिया है, राउंड येलो पेरेंट हमने लिया है। राउंड जो है ये कैपिटल आर कैपिटल आर है, येलो जो है कैपिटल वाई कैपिटल वाई है, यानी जो पहला पेरेंट है ये दोनों तरीके से डोमिनेंट है। कल ये सीड के शेप में भी डोमिनेंट है, सीड का शेप जो है राउंड कलर का राउंड है तो यानी डोमिनेंट है, है ना। ये जो सीड का कलर है उसमें भी डोमिनेंट है, सीड जो है नॉर्मली येलो कलर का होता है तो ये भी डोमिनेंट है। यानी पहला पेरेंट हमने हर केस में डोमिनेंट रखा है। और यहाँ पे देखो हम दो कैरेक्टर पढ़ रहे हैं, हमने सीड का शेप भी ले रखा है और हमने सीड का कलर भी दे रखा है, तो यहाँ पे दो कैरेक्टर हम पढ़ रहे हैं, इसीलिए डाई हाइब्रिड क्रॉस कहते हैं। दूसरा पेरेंट जो हमने देखा है देखो रिंकल्ड ग्रीन है, रिंकल्ड यानी स्मॉल आर स्मॉल आर, ग्रीन यानी small Y small Y. Small क्यों यूज किया गया है? क्योंकि ये दोनों तरीके से ही ये रिसेसिव है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सीड का शेप है वो भी रिसेसिव है, जो सीड का कलर है वो भी रिसेसिव है, तो हमने इनसे लिया। अब जो कैपिटल आर कैपिटल आर है, कैपिटल वाई कैपिटल वाई है, इससे जो गैमीट बनेगा उसमें इन दोनों में से एक आर आ जाएगा और इन दोनों में से एक वाई आ जाएगा, तो यानी कैपिटल आर और कैपिटल वाई का गैमीट बन जाएगा। ये गैमीट है हमारा, ठीक है। यहाँ पे रिंकल्ड ग्रीन में से भी स्मॉल आर इसमें से आ जाएगा, इसमें से स्मॉल वाई आ जाएगा और आर वाई का ये गैमीट बनेगा, ठीक है। तो ये दोनों हमारे पास गैमीट हो गए। अब हम R Y capital R capital Y और स्मॉल आर स्मॉल वाई को क्रॉस करेंगे। इन दोनों के क्रॉस करने से जो पहली जनरेशन थी उसमें हमें सारे के सारे पेड़ जो होते हैं वो कैपिटल आर स्मॉल आर और कैपिटल वाई स्मॉल वाई के मिलते हैं, यानी सिर्फ डोमिनेंट फिनोटाइप दिखा है, जैसे हमें हमेशा दिख रहा था, है ना। जब हमने टॉल और ड्वार्फ का क्रॉस कराया था पहली जनरेशन में हमें क्या दिखा था, डोमिनेंट वाला यानी टॉल वाला। यहाँ पे भी देखो पहली जनरेशन में हमें राउंड और येलो दिख रहा है जो कि डोमिनेंट है, ठीक है। फिर हमने क्या करा है, इसके सेल्फिंग, सेल्फिंग मतलब इसके इसी से क्रॉस करा दी, यानी राउंड येलो एक ये हमारी सीड है, एक और सीड हमने ले रखी होगी जो कि राउंड येलो और इसी जीनोटाइप की होगी और क्रॉस करा रखा है। क्रॉस करने के बाद ये पनेट स्क्वायर बनाया गया है और पनेट स्क्वायर में आपको सारा वो दिखाया गया है कि कौन सा मतलब केस किसके साथ कौन सा केस बनेगा, ठीक है। तो ये फीमेल गैमेट दे रखा है कि स्मॉल आर स्मॉल वाई है ना, capital R small Y small R capital Y capital R capital Y, इस तरह के चार गैमेट इधर है, चार गैमेट इधर है, इनके बीच में क्रॉस आप यहाँ पे पनेट स्क्वायर के थ्रू बना सकते हो, ठीक है। अब जब पनेट स्क्वायर के थ्रू जब क्रॉस बनेगा यहाँ पे तो आप देखो फिनोटाइप का रेशियो क्या मिल रहा है, राउंड येलो नाइन हमें मिल रहा है और राउंड येलो जो है वो पेरेंट की तरह है, है ना। आपने देखा था एक पेरेंट हमने राउंड येलो दे रखा था। अच्छा रिंकल्ड ग्रीन हमें एक मिला और रिंकल्ड ग्रीन भी पेरेंट की तरह है, हमने दो पेरेंट दे रखे हैं। देखो ये यहाँ पे एक पेरेंट हमने ये दे रखा है राउंड येलो, एक पेरेंट हमने ये दे रखा है रिंकल्ड ग्रीन। तो हमारे पास दो जो है टोटल दस हो गए जो कि पेरेंट की तरह दिखते हैं, है ना। नाइन जो है ये राउंड येलो था, एक रिंकल्ड ग्रीन था, दोनों पेरेंट की तरह है। लेकिन हमें अब नए कॉम्बिनेशन भी मिले हैं, कितने, छह, तीन ये तीन ये। ये कौन सा नया कॉम्बिनेशन है, राउंड ग्रीन। भाई हमने पेरेंट्स पे तो को, कोई राउंड ग्रीन नहीं दिया था, तो राउंड ग्रीन हमें मिला, यानी ये नया कॉम्बिनेशन बना है और इसी को हम कहते हैं रिकॉम्बिनेंट, ठीक है। ये है रिंकल्ड येलो, रिंकल्ड येलो भी हमने नहीं दे रखा था पेरेंट्स में, तो ये भी एक नया कॉम्बिनेशन है और इसी को हम रिकॉम्बिनेंस कह सकते हैं, रिकॉम्बिनेंट कह सकते हैं, ठीक है। अच्छा अब यही सारी चीजें जो है यहाँ पे आपको दे रखी हैं, जो कि आप फिगर देख के पहचान सकते हो, ठीक है। फिगर देख लोगे आपको सारा चीजें पता चल जाएगी।
अगला है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। ये हमारा तीसरा लॉ है मेंडल का, जो कि काफी आखिरी में आया। ये लॉ कहता है कि अगर हमने दो चीजें ले रखी हैं, जैसे हमने देखो ले रखा था कि आर वाई है, सॉरी हमने ले रखा था आर आर वाई वाई एक ले रखा था, एक small R small R small, और इसको स्मॉल बनाते हैं ना, स्मॉल वाई स्मॉल वाई, ये दोनों ले रखा था। अच्छा मान लेते हैं इन दोनों में एक गैमीट बना है, ये एक गैमीट है, गेम नहीं गैमीट है। अच्छा इस गैमीट में, इस गैमीट में कैपिटल आर कैपिटल आर के साथ में स्मॉल वाई स्मॉल आई आ सकता है, इस कैपिटल वाई कैपिटल वाई के साथ में स्मॉल आर स्मॉल आर आ सकता है, कैपिटल आर कैपिटल आर के साथ में, बस यही दोनों कंडीशन बन सकती है ना, यहाँ यहाँ पे यही दोनों कंडीशन बन सकती है, है ना। तो ये जो गैमीट बना है ये एफ वन मान लेते हैं, ये एफ वन हमारी जनरेशन है जहां पे हमें गैमीट बना, आ, कौन सा बनेगा, R capital R small R capital Y small Y, यही तो बना। तो पहली जनरेशन में देखो ये बना, देखो capital R capital R capital R capital R small Y small Y, ये पहली जनरेशन में बना है, ठीक है। अच्छा फिर हमने इसके भी गैमीट बनाए, इसके भी हमने गैमीट बनाए, ये मान लेते हैं ये गैमीट है हमारा दूसरे जनरेशन के लिए। गैमीट हम जब भी बनाएंगे हम देखेंगे कि कितने कैरेक्टर हमने हमने ले रखे हैं। तो हमने दो कैरेक्टर ले रखे हैं ना, आर आर और वाई वाई, ये दो अलग अलग कैरेक्टर हैं, एक सीड का जो है शेप है और एक सीड का कलर है, दो कैरेक्टर हमने ले रखे हैं। हर कैरेक्टर का एक एलील आपको इसमें डालना है। जैसे कि हम मान लेते हैं यहाँ पे कैपिटल आर स्मॉल आर एक कैरेक्टर है, इसमें इसमें का कैपिटल आर हमने ले लिया, कैपिटल वाई स्मॉल वाई एक कैरेक्टर है, इसमें का हमने कैपिटल वाई ले रखा। तो देखो दोनों में से एक एक हमने ले रखा, एलील ले लिया और आर वाई जो है ये एक हमारा गैमीट बन गया, ये हमारा एक गैमीट है, ठीक है। इसी तरीके से कितने कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, कैपिटल आर के साथ स्मॉल वाई जा सकता है, है ना, स्मॉल वाई जा सकता है, स्मॉल आर के साथ स्मॉल वाई जा सकता है, है ना, स्मॉल आर के साथ कैपिटल वाई जा सकता है। ये सारे चार कॉम्बिनेशन आपको देखो R Y R Y R Y, यही चार कॉम्बिनेशन है, capital R capital Y, capital R small Y, small R small Y, small R capital Y, यही चार कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। देखो capital R small Y capital, sorry actually जुकाम बहुत ज्यादा है ना तो हाँ, तो मैंने देखो बताया कि capital R capital Y, small R capital Y, capital R small Y, small R small Y, ठीक है। अब ये प्रूफ क्या करता है, मतलब मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, मैं कहना ये चाह रहा हूं कि जब भी हमारा जो गैमीट बनेगा उसमें अगर स्मॉल आर कैपिटल आर आ रहा है तो उसके साथ स्मॉल वाई भी आ सकता है, कैपिटल वाई भी आ सकता है। इसका कोई रिलेशन नहीं है कि एक के साथ दूसरा कौन आएगा, इसे कहते हैं इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। मतलब आप ये नहीं कह सकते कि कैपिटल अगर आर इस, इस, इस तरफ से आ रहा है, किसी एक गैमीट बन रहा है, गैमीट में कैपिटल आर इस तरफ से आ रहा है, तो इस तरफ से कैपिटल वाई ही आएगा या फिर स्मॉल आई ही वाई ही आएगा, ऐसा कुछ नहीं हो सकता है, ठीक है। अगर यहाँ से मान लेते हैं इधर से स्मॉल are आ रहा है तो यहाँ से कैपिटल वाई भी उसके साथ आ सकता है, स्मॉल वाई भी उसके साथ आ सकता है। तो गैमीट के फॉर्मेशन में जो एलील का डिवीजन होता है वो इंडिपेंडेंटली होता है और इसे कहते हैं लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, ठीक है। यही इतना समझाने के लिए मैं इतनी देर से बक रहा हूँ, ठीक है। देखो, this law states that when two pair of traits are combined in a hybrid, segregation of one pair of character is independent of the other pair of character. एक कैरेक्टर का जो सेपरेशन है वो दूसरे कैरेक्टर के सेपरेशन से अलग है, ठीक है। इसमें ऐसा कुछ नहीं होगा कि कैपिटल आर के साथ कैपिटल आर के साथ कैपिटल वाई ही आना चाहिए या कैपिटल आर के साथ स्मॉल वाई ही आएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। या ऐसा भी नहीं होगा कि स्मॉल are के साथ स्मॉल वाई आएगा या फिर स्मॉल are के साथ कैपिटल वाई, ऐसा कुछ नहीं होगा। कोई भी दो कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, चार हमारे पास कॉम्बिनेशन, इन चारों में से कोई भी बन सकता है, डिपेंड करता है। आप एक चीज ध्यान रखिएगा कि एक कैरेक्टर से एक एलील, दूसरे कैरेक्टर से दूसरा एलील साथ में होना चाहिए, चाहे आप जो रखिए। इसे कहते हैं लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। जब दो पेयर होते हैं ट्रेट के एक हाइब्रिड में, यहाँ पे दो पेयर है ना, कैपिटल आर कैपिटल आर एक पेयर है, small Y capital Y small Y एक पेयर है। जब दो पेयर होते हैं एक हाइब्रिड में तो एक पेयर का सेग्रीगेशन, एक पेयर का सेपरेट होना, यानी आर और आर का सेपरेट होना, वाई और वाई के सेपरेट होने से में कोई मतलब नहीं रखता है, ठीक है। इंडिपेंडेंट होता है, एक का सेपरेशन दूसरे के सेपरेशन से इंडिपेंडेंट होता है, इसे कहते हैं लॉ ऑफ एग्रीगे सॉरी सेग्रीगेशन या law of independent assortment, sorry segregation नहीं, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट इसे कहते हैं, ठीक है। हम्म, बाकी यहाँ पे सारी चीजें आपको वही समझा रखी है, आप पढ़ सकते हो इसको, ठीक है, लेकिन कोई मतलब नहीं है, वही चीज आपको फिर से समझा रखी है जो मैंने यहाँ पे अपनी इतना चिल्लाया है ना, वही यहाँ पे दिखा रखा है। हाँ, अब आते हैं एक नए टॉपिक पे। हमने मोनोहाइब्रिड डाईहाइब्रिड क्रॉस पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ Inheritance. अब Inheritance को हम समझाएंगे, अभी तक हम जीन के बेसिस पे Inheritance को समझा रहे थे, अब हम क्रोमोसोम के बेसिस पे Inheritance को बनाएंगे, ठीक है। देखो, मेंडल ने अपने काम को पब्लिश कर दिया था 1865 में। 1865 में इन्होंने अपना काम पब्लिश कर दिया था, लेकिन इनका काम जो है वो अनरिकॉग्नाइज्ड रहा, मतलब इनके काम जो है इसको किसी ने देखा नहीं, किसी ने इसका मतलब कहा नहीं कि बहुत अच्छा काम है। 1900 तक इनके काम की कोई वैल्यू नहीं रही, ठीक है। इसका दो रीजन था। पहला रीजन था कि कम्युनिकेशन नहीं था, मतलब ना रेडियो था ना टेलीविजन था, तो लोगों को पता ही नहीं चलता था कि ये काम हुआ है, ठीक है। दूसरा रीजन था कि कॉन्सेप्ट ऑफ जीन, यानी जो फैक्टर होता है वो मेंडल बता नहीं पाया था कि फैक्टर होता क्या है, ठीक है। दूसरी चीज जो उन्होंने बताया मेंडल की, कि मेंडल ने कहा कि जो फैक्टर्स होते हैं, जो जीन होते हैं, ब्लेंड ब्लेंड नहीं होते, ब्लेंडिंग नहीं होती, लेकिन फिर हमें को डोमिनेंस और इनकम्प्लीट डोमिनेंस देखने को मिल गया, तो हमें ब्लेंडिंग भी दिख गई, ये भी गलत हो गया, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा मैथ की भी एक दिक्कत थी जो कि आगे कहीं लिखा होगा, है ना। हाँ तो ठीक है, आगे इसके अलावा ये भी एक मतलब रीजन था कि इन्होंने मैथ का यूज किया था biology में, जो कि ज्यादातर साइंटिस्ट को समझ में नहीं आ रहा था, ठीक है। तो ये तीन रीजन थे यहाँ पे, तीन रीजन आप ध्यान रखिएगा। कम्युनिकेशन नहीं था, इन्होंने जीन नहीं समझा पाए थे, इन्होंने कहा था ब्लेंडिंग नहीं होगी, जो कि ब्लेंडिंग देखने को मिल गई, और इनके अकॉर्डिंग मैथ को यूज किया गया था, इन्होंने मैथ को यूज किया था जो कि मैं समझ में नहीं आया था, है ना। ये देखो लिखा हुआ है। थर्डली, तीसरा काम, मेंडल ने मैथमेटिक्स को यूज किया था biology समझाने के लिए, जो कि टोटली न्यू था, बहुत ही नया था, ठीक है। तो ये कई ज्यादा biology जो है इसको समझ ही नहीं पा रहे थे, ठीक। हाँ, फैक्टर्स का कोई एग्जिस्टेंस का प्रूफ नहीं था कि फैक्टर्स होते हैं या जीन्स होते हैं, इसका कोई प्रूफ भी नहीं था उस समय, ये भी एक प्रॉब्लम थी, ठीक है। फिर 1900 आया, है ना, NCERT लिखा है 1900 तक तो कोई उनको भाव ही नहीं मिला मेंडल को, लेकिन 1900 आया। फिर तीन साइंटिस्ट हैं, डीवरीस, कॉरेंस और शेरमाक, ये तीन साइंटिस्ट ने मिलकर मेंडल के कामों को रीडिस्कवर किया, मतलब उसको फिर से आगे बढ़ाया, और मिलके नहीं, इंडिपेंडेंटली, मतलब तीनों ने अलग-अलग टाइम पे काम कर रहे थे, तीनों अलग-अलग जगह पे काम कर रहे थे, लेकिन तीनों ने 1900 के आसपास मेंडल के कामों को रिकॉग्निशन दिलाई, बताया कि ये कितना इंपॉर्टेंट है, कितना अच्छा है, ठीक है। अच्छा, इसी समय जो है माइक्रोस्कोपी में काफी डेवलप, माइक्रोस्कोप काफी डेवलप हो गए थे, जिससे हमें सेल का, आ, सेल के न्यूक्लियस के अंदर देखने को मिल गया था। और न्यूक्लियस में हम कई चीजें देख रहे थे जो कि डबल होके डिवाइड कर जा रही थी सेल डिवीजन के पहले। तो वो क्या हो रहा था, डबल होके डिवाइड कर रहा था, जी, जीन्स हमारे बेसिकली डीएनए, हमारा क्रोमोसोम जो होता है वो क्या होता है, डबल हो जाता है, है ना, उसका अमाउंट बढ़ जाता है, फिर डिवाइड हो जाता है, फिर दो अलग-अलग सेल में डिवाइड हो जाता है। तो ये जो है चीजें काम आई थी इनके शेरमाक और डीवरीज और कॉरेंस के, ठीक है। तो जो डिवाइड हो रहा था उसे क्रोमोसोम कहा गया, क्रोमोसोम मतलब होता है कलर्ड बॉडीज, ठीक है। अच्छा, फिर आए Sutton and Boveri. Sutton and Boveri ने देखा कि जो क्रोमोसोम का बिहेवियर था, बिहेवियर ऑफ क्रोमोसोम, वो जीन्स के बिहेवियर के ही जैसा था। जैसा जीन्स जो होते हैं वो दो अलग-अलग हिस्सों में जब भी गैमीट बनता है तो दो पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं जीन्स, है ना, एक जीन इधर चला जाता है, एक जीन इधर, एक एलील इधर चला जाता है, एक एलील उधर, है ना। वैसे क्रोमोसोम भी जो होता है डिवीजन के समय डिवाइड हो जाते हैं सेल्स के अंदर, ठीक है। अच्छा, तो इन्होंने क्रोमोसोम के मूवमेंट को यूज किया मेंडल के लॉ को समझाने के लिए, किसने, सटन एंड बोवेरी ने। कैसे इन्होंने किया ये हम अभी बताते हैं।
अब देखो ये फिगर दे रखा है जहां पे आपको मियोसिस दिखा दिखा रखी है, ठीक है। अब इसमें देखो पहले हम कुछ चीजें समझ लेते हैं,
थोड़ा ज्यादा टाइम लगेगा वीडियो में क्योंकि <laughs> मैं बहुत ही डिटेल में समझा रहा हूँ, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आपको चार क्रोमोसोम दिखा रखे हैं, ये पीला वाला और ये ऑरेंज कलर का, रेड कलर का, ग्रीन कलर का, ये सारे चार अलग-अलग क्रोमोसोम्स हैं, ठीक है। अब देखो कोई भी क्रोमोसोम जो होता है उस पर जीन होता है। अब मान लेते हैं जो ये पीला वाला क्रोमोसोम है इस पे कोई ना कोई जीन है, मान लेते हैं टॉल वाला जीन है, टॉल डॉर्फ वाला, तो कैपिटल टी स्मॉल टी यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा पेन जो होता है छोटा सा कर देते हैं जिससे कि लिख सके आसान से। तो यहाँ पे हम कैपिटल टी स्मॉल टी लिख देते हैं। ये वाला जीन जो है यानी हाइट का जो जीन है वो इस क्रोमोसोम पे है। मान लेते हैं इस वाले क्रोमोसोम जो रेड वाला क्रोमोसोम है इस पे कोई जीन है जो कि एक्स वाई करके है ना, ये एक्स वाई जीन है, सॉरी एक्स एक्स लिख देते हैं, वाई वाई लिख देंगे, ठीक है। कैपिटल एक्स और स्मॉल एक्स ये दोनों जीन जो है वो रेड वाले पे है, ठीक है। मान लेते हैं ये ग्रीन वाला जो है इस पे कैपिटल वाई और स्मॉल वाई करके कोई जीन है, ठीक है। और ये जो हमारा ऑरेंज वाला है इसमें हमारा कैपिटल जेड और स्मॉल जेड नाम से कोई जीन है, ठीक है। तो ये हम मान लेते हैं चार क्रोमोसोम है, मान लेते हैं ये टी टी वाला तो हमें पता है हाइट कंट्रोल करता है, मान लेते हैं एक्स एक्स जो है ये आंखों का कलर कंट्रोल करता है, वाई वाई जो है वो आपकी आ, क्या कहते हैं स्किन का कलर मान लेते हैं कंट्रोल करता है, जेड जेड जो है वो आपके जेनेटिक्स कंट्रोल करता है, कुछ भी कंट्रोल करता है, मुझे नहीं पता, ठीक है। लेकिन ये अलग अलग जीन्स है जो कि अलग अलग क्रोमोसोम पे सिचुएटेड है, ठीक है। अब देखो हो क्या रहा है, देखो हो क्या रहा है, ठीक है। यहाँ पे हमें जी वन फेज दे रखा है। अब मियोसिस अगर आपने पढ़ी होगी सेल साइकिल और सेल डिवीजन वाले चैप्टर में, तो आपको पता है कई सारे फेजेस होते हैं ना, G one phase, G two phase. तो मियोसिस दो पार्ट में होती है, मियोसिस वन और मियोसिस टू में। तो जी वन जो होता है इसको ग्रोथ फेज कहते हैं और यहाँ पे सेल जो होता है वो ग्रो करती है, ठीक है। फिर जी टू फेज आता है। जी टू फेज में देखो क्रोमोसोम का नंबर अभी भी चार ही है, ये चार ही क्रोमोसोम है अभी, लेकिन क्या हुआ है कि जो देखो दो दो आर्म बन गए हैं। ये जो एक सेकेंड, ये जो व्हाइट कलर का आपको दिखा रखा है बीच में छोटा सा गोला, ये क्या कर रहा है, दोनों आर्म को जोड़ रहा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि हर क्रोमोसोम के दो आर्म जुड़ रहे हैं, बन गए हैं, जिसको हम कहते हैं बेसिकली क्रोमोसोम का अमाउंट डबल हो गया है। देखो नंबर अभी भी बराबर है, अमाउंट सिर्फ डबल हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ है, ये इस क्रोमोसोम है, ये है, ये है, ये है, चारों का अमाउंट बढ़ गया है, जिससे कि आगे डिवीजन में भाई आधा आधा करके बांटना होगा जो गैमीट बनेंगे उनको, तो इस वजह से अमाउंट बढ़ गया। फिर आपको दो एनाफेज दे रखी है, मियोसिस वन की एनाफेज, मियोसिस टू की एनाफेज। आखिरी में बनता है जर्म सेल। जो जर्म सेल होता है इसी को बेसिकली हम गैमीट कह सकते हैं। तो बेसिकली हम कह सकते हैं कि जो हमारा जो जर्म सेल है वो गैमीट है, ठीक है। तो गैमीट हमारे पास बन गया। अब देखो यहाँ पे गैमीट जो है यही ले रखते हैं। गैमीट में देखो पहले वाला गैमीट जो बना हुआ है इसमें दो क्रोमोसोम है, क्यों क्यों यहाँ पे चार क्रोमोसोम थे, यहाँ पे दो बचे, क्योंकि रिडक्शन डिवीजन हो रहा है, अब इसलिए मियोसिस हो रहा है। लेकिन देखो येलो वाले में यहाँ पे एक येलो वाला बचा है और एक रेड वाला बचा है, यानी हमारा कैपिटल टी कैपिटल टी वाला, कैपिटल टी स्मॉल टी वाला जीन यहाँ पे आ गया है, यानी पेड़ जो होगा वो लंबा होगा, ठीक है। इसके अलावा एक्स कैपिटल एक्स और स्मॉल एक्स वाला जीन आ गया है, जो कि हमने क्या सोचा था इसको, ये हमारी आंखों का कलर मान लेते हैं, रेड कलर की आंखें होंगी, तो जो बच्चा होगा वो लंबा होगा और रेड कलर की आंखें होंगी, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी कैपिटल टी कैपिटल टी और कैपिटल एक्स और स्मॉल एक्स आ गया है, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या आ गया है, यहाँ पे हमने जेड मान लिया था ना, ये Z capital Z small Z है और ये क्या है कैपिटल वाई और स्मॉल वाई है, ये कैपिटल जेड स्मॉल जेड है और ये कैपिटल वाई स्मॉल वाई है। तो आप देख रहे हो जैसे क्रोमोसोम जो है डिवाइड करके अलग अलग हो गया, पहले चार क्रोमोसोम थे, चारों साथ थे, अब देखो दो दो के पेयर में अलग अलग हो गए हैं। वैसे ही जो हमारा एलील था वो भी डिवाइड होकर अलग अलग हो गया। यहाँ पे देखो चारों एलील थे, चारों साथ में थे, लेकिन अब जो है मान लेते हैं ये हमारे आ, मम्मी का वो है, क्या कहते हैं, गैमीट है। तो अब देखो गैमीट जो होता है वो अलग अलग हो गया है। गैमीट में देखो जो एलील्स है वो अलग अलग हो गए हैं। जो ये वाला जो गैमीट पाएगा वो कैप टॉल होगा और उसके पास रेड कलर की आंखें होंगी, ठीक है, या फिर ये वाला पाएगा तब भी टॉल होगा, रेड कलर की आंखें होगी। लेकिन अगर ये वाला गैमीट मान लेते हैं कोई पाता है या फिर ये वाला गैमीट पाता है तो उसका फिनोटाइप अलग हो जाएगा, ठीक है। तो ये देख रहे हो आप, जैसे जैसे क्रोमोसोम डिवाइड कर रहा है वैसे वैसे हमारा एलील भी सेपरेट होता चला जा रहा है, सेग्रेट होता चला जा रहा है। और इसीलिए कहा गया है कि जो क्रोमोसोम का बिहेवियर होता है वो एलील के बिहेवियर की तरह होता है या कह लो जीन के बिहेवियर की तरह होता है। यहीं पे देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है क्रोमोसोम्स सेग्रीगेट, क्रोमोसोम भी सेपरेट करते हैं और हमने देखा था एलील्स भी सेपरेट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे NCERT ने देखो एक एक्सरसाइज दे रखी है, आपने देखो यहाँ पे कैरेक्टर्स दे रखे हैं NCERT ने, एक कैरेक्टर ये है, एक ये है, एक ये है, तीन कैरेक्टर दे रखे हैं और आपको बताना है कि ए जो है और बी इनमें से कौन सा क्रोमोसोम है, कौन सा जीन है, ये आपको बताना है। तो आपको कंपेयर करना है कि क्रोमोसोम कौन सा है और जीन कौन सा है, ये आपको बताना है। देखो पेयर में होता है, ये भी पेयर में होता है। अब देखो क्रोमोसोम भी पेयर में होता है और जो जीन है हमारा वो भी पेयर में होता है, है ना। तो अब हम यहाँ पे बता ही नहीं सकते कि कौन सा जीन है कौन सा क्रोमोसोम, इस पॉइंट के हिसाब से तो हमें पता ही नहीं चलेगा ना भाई, दोनों पेयर में होते हैं तो कहाँ से बता सकते हैं हम कि जीन कौन सा क्रोमोसोम कौन सा। तो दूसरे पे आते हैं, segregate at time of gamete, gamete के फॉर्मेशन के टाइम पे सेपरेट करते हैं, सेग्रीगेट कर जाते हैं। आपने देखा क्रोमोसोम भी सेपरेट कर रहा था, एलील भी सेपरेट कर रहा था, तो यहाँ पे भी हम नहीं बता सकते, ठीक है। Gamete formation such that only one of each pair is transmitted, सिर्फ एक ही पेयर गैमीट के अंदर जाता है। और यही यहाँ पे भी लिखा हुआ है segregate at gamete formation and only one of each pair is transmitted. तो जब दोनों बातें सेम ही लिखी हुई हैं तो इसके बेसिस पे भी हम सेपरेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है भाई। दोनों का काम वही है, क्रोमोसोम भी सेपरेट हो रहे थे हमारे, सेग्रीगेट कर रहे थे, हमारा एलील भी सेपरेट हो रहा था। अभी भी हम नहीं बता सकते कि ए और बी में से कौन जीन है कौन क्रोमोसोम। तीसरा पॉइंट पढ़ते हैं, इंडिपेंडेंट पेयर जो होता है वो सेग्रीगेट करता है इंडिपेंडेंटली ऑफ ईच अदर, मतलब जो इंडिपेंडेंट पेयर होता है एलील का वो एक दूसरे से डिपेंड नहीं होता, जो कि अभी मैंने बताया था इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट वाला केस, ठीक है। तो हाँ भाई ये जेली जे, मतलब ये जीन की पावर होती है, हमने देखा, ठीक है। यहाँ पे लिखा one pair segregate independent of other pair, ये भी वही चीज लिखा हुआ है, बस सेंटेंस का नाम बदल दिया, सेंटेंस का मतलब अरेंजमेंट बदल दिया। तो यहाँ पे भी सी भी पॉइंट जो है वो दोनों के दोनों पॉइंट सेम लिखे हुए हैं, ए पॉइंट दोनों के लिए है, बी पॉइंट भी दोनों के लिए है, सी पॉइंट भी दोनों के लिए है, तीनों पॉइंट ऐसे लिखे हुए हैं जो क्रोमोसोम और जीन दोनों पे अप्लाई करते हैं और तीनों पॉइंट में सेम बात लिखी हुई है। तो हम बेसिकली यहाँ पे बता ही नहीं सकते कि ए कौन सा है और बी कौन सा है। समझ में आया? हम यहाँ पे नहीं बता सकते हैं कि ए और बी में, बी में से कौन जीन है कौन क्रोमोसोम, क्योंकि सेम बातें लिखी हुई हैं, ठीक है। और ये तीनों जो कैरेक्टर्स आप देख रहे हैं ये जीन के अंदर भी होते हैं, क्रोमोसोम के भी अंदर होते हैं। इसीलिए सटन एंड बोवेरी ने कहा कि जो जीन होता है और जो क्रोमोसोम होता है उसका बिहेवियर काफी ज्यादा एक जैसा होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपको दिखा रखा है पॉसिबिलिटी, देखो मैंने यहाँ पे दिखाया आपको पॉसिबिलिटी क्या क्या थी, है ना। चार पेयर हमने बने थे, हमने येलो के साथ रेड लाया था, यहाँ पे ऑरेंज के साथ ग्रीन लाया था। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है येलो के साथ ग्रीन आ जाए, ऑरेंज के साथ रेड आ जाए? यही यहाँ पे आपको बताया गया। देखो ऐसा भी हो सकता है कि बड़ा वाला जो ऑरेंज है वो ग्रीन के साथ आ जाए, ऐसा भी हो सकता है कि जो ऑरेंज है वो रेड के साथ आ जाए। तो वही चीज हमने बता दी, आंसर हमने दे दिया। तो देखो यहाँ पे यहाँ पे आपको देखो जर्म सेल्स दिखा रखी है, ऑरेंज के साथ ग्रीन जो कि पहले भी था, है ना, और येलो के साथ रेड जो कि पहले भी था। यहाँ पे देखो ऑरेंज के साथ रेड और येलो के साथ ग्रीन, तो कोई भी आ, क्या कहते हैं, आ, क्या, क्या कहा जाता है उसे, कॉम्बिनेशन, है ना, कोई भी कॉम्बिनेशन बन सकता है, और इसी को कहते हैं इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, है ना। कोई डिपेंडेंसी नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है कि येलो के साथ ग्रीन ही आएगा या ऑरेंज के साथ रेड ही आएगा, ऐसा कुछ नहीं है कि ऑरेंज के साथ ग्रीन ही आएगा येलो के साथ रेड ही आएगा, कोई भी कॉम्बिनेशन बन सकता है, इसीलिए हम कहते हैं जीन क्रोमोसोम एक जैसा होता है। ये देखो लिखा हुआ है इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट ऑफ क्रोमोसोम। अभी तक हमने पढ़ा था इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट ऑफ जीन, अब हम क्रोमोसोम का इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट देख लिए। अब सटन एंड बोवेरी ने क्या किया इस पे बात आ जाते हैं, ठीक है। तो सटन एंड बोवेरी आर्ग्यू करते हैं कि जो पेयरिंग और सेपरेशन होता है क्रोमोसोम का, उसी से पेयरिंग और सेपरेशन हो जाती है फैक्टर्स यानी जीन्स की। जैसे क्रोमोसोम पेयर करते हैं और सेपरेट करते हैं, वैसे ही जीन्स भी पेयर और सेपरेट करते हैं, ठीक है। इसी को हम क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ Inheritance कहते हैं। अब इन्हों दोनों ने तो क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ Inheritance के बारे में बता दिया। अब इसको प्रूव करने के लिए एक साइंटिस्ट है जिन्हें जिनका नाम था मॉर्गन, थॉमस हंट मॉर्गन, ठीक है, इनका नाम था टी एच मॉर्गन हम कहते हैं, ठीक है। मॉर्गन ने क्या किया, फ्रूट फ्लाइज दिया जिसका साइंटिफिक नेम होता है ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर, इसके ऊपर स्टडी की। इन्होंने क्या किया, अच्छा इन्होंने फ्रूट फ्लाई क्यों लिया, क्योंकि ये सिंथेटिक मीडियम में आसानी से लैब के अंदर ग्रो की जा सकती है। सिंथेटिक मतलब जैसे हमने एक केला रख दिया, उसी केला पे फ्रूट फ्लाइज जो होती है वो खाती है और ग्रो कर रही है, ठीक है। तो हमारे हिसाब से कोई एक मीडियम हमने रख दिया, उसी पे ये ग्रो कर सकती है आसानी से। इनकी लाइफ साइकिल जो होती है वो दो हफ्तों की होती है, यानी चौदह दिन की लाइफ साइकिल होती है। तो हम छोटे टाइम में कई सारी फ्रूट फ्लाइज को जनरेशन को स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। एक ही मेटिंग में कई सारे नंबर ऑफ प्रोजेनी बनते हैं, तो एक ही मेटिंग में कई सारे यहाँ पे बच्चे पैदा होते हैं, जिसकी वजह से हम कई सारे जीन्स को एक साथ पढ़ सकते हैं, ठीक है। Clear differentiation of sexes, male और फीमेल फ्लाई जो होती हैं वह आसानी से डिफरेंशिएट आप कर सकते हैं। और ये रीजन था मेल और फीमेल में हमें डिफरेंशिएशन, देखो जो जो ए है मेल है, मेल जो होता है छोटा सा होता था, और बी जो है ये फीमेल है, बी जो फीमेल होती थी बड़ी सी होती थी। तो मेल और फीमेल में हम आसानी से डिफरेंशिएट कर सकते थे, ठीक है। तो इसीलिए उसको लिया गया, क्या कहते हैं, ड्रोसोफिल, ड्रोसोफिला को। अच्छा, अब मॉर्गन ने एक इंपॉर्टेंट चीज बताई, लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन। रिकॉम्बिनेशन मैंने आपको डाई हाइब्रिड क्रॉस में बताया था, है ना, जहां पे नाइन थ्री थ्री वन का रेशियो आया था कि जो नाइन और वन है ये तो पेरेंटल टाइप है, लेकिन जो थ्री और थ्री है वो रिकॉम्बिनेशन है। तो रिकॉम्बिनेशन को अब यहाँ पे अच्छे समझाया जाएगा आपको, ठीक है। तो देखो मॉर्गन ने येलो बॉडीड और व्हाइट आई फीमेल को ब्राउन बॉडी और रेड आई मेल से क्रॉस कराया, ठीक है। इन्होंने देखा कि जो दो जीन्स थे वो सेग्रीगेट इंडिपेंडेंटली नहीं किए। अब यहाँ पे देखो मेंडल का लॉ फेल हो गया। मेंडल ने कहा कि अगर दो फैक्टर्स हैं या दो जीन्स हैं वो इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट करते हैं, law of independent law of segregation जैसे कहा गया था, है ना। यहाँ पे इंडिपेंडेंट सेग्रीगेशन नहीं हुआ, ठीक है।
एंड एफ टू रेशियो जो था वो nine is to nine is to three वाले रेशियो से एकदम ही अलग आया। तो यहाँ पे मेंडल का लॉ फेल हो गया। अब
अब देखो मॉर्गन ने क्या बताया, तो देखो मॉर्गन ने दो टर्म दिए, लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन। इसका थोड़ा सा मतलब समझते हैं, ठीक है। हम अपने इस पे वापस आते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा इरेज करके मैं फिर से बताता हूँ, थोड़ा सा मैं इसको जूम करता हूँ, ठीक है। अब देखो मान लेते हैं यहाँ पे जो चार क्रोमोसोम है हमारे पास, मैंने बताया था कि मान लेते हैं इस पे टी टी है, है ना, इस पे एक्स एक्स है, इस पे क्या कहते हैं, इस पे वाई वाई है और इस पे जेड जेड है, ऐसा हमने कहा था मान लो, है ना। तो यहाँ पे देखो किसी एक क्रोमोसोम को अगर हम ऐसे पकड़ते हैं, मान लेते हैं कोई भी एक क्रोमोसोम है, उस पे एक ही तरह का जीन है, जैसे यहाँ पे कैपिटल टी स्मॉल टी, यानी जो हाइट का जीन है वो एक क्रोमोसोम पे है, ठीक है। अच्छा, हाइट का जीन यहाँ पे इस क्रोमोसोम पे है और इस तरफ का जो हमने क्रोमोसोम बना लिया, मान लेते हैं इस पे कलर का जीन है, कैपिटल आर स्मॉल आर कोई कलर है, इसका जीन है। तो देखो यहाँ पे एक क्रोमोसोम पे एक जीन है। अब जब गैमीट बनेगा तो गैमीट में अलग-अलग क्रोमोसोम का कॉम्बिनेशन होगा, तो हो सकता है उसमें यहाँ से कैपिटल आर आ जाए और यहाँ से स्मॉल टी आ जाए, तो एक अलग कॉम्बिनेशन बन जाए। यहाँ से स्मॉल आर आ जाए, स्मॉल यहाँ से कैपिटल टी आ जाए, तो एक अलग कॉम्बिनेशन बन जाए। तो मतलब कई सारे कॉम्बिनेशन बन सकते हैं जब ऐसा हो कि अलग-अलग जीन पे, अ, मतलब अलग-अलग क्रोमोसोम पे अलग-अलग जीन हो, ठीक है। तो ऐसा जब गैमीट बनता है तो ऐसा हो सकता है। लेकिन अगर हम यहाँ पे दूसरे वाले फिगर को देखते हैं और यहाँ पे हम मान लेते हैं कि ये जो जीन है, ये येलो वाला, इसमें दो जीन है, कैपिटल टी कैपिटल टी भी इसी पे है, इस पोजीशन पे कैपिटल टी कैपिटल टी वाला जीन है और इस पोजीशन पे, अ, कैपिटल आर स्मॉल आर वाला जीन है। तो अब देखो, अब जब गैमीट बनेगा तो उसके अंदर एक क्रोमोसोम ट्रांसफर होता है और जिसके अंदर ये क्रोमोसोम जाएगा उसके पास ये और ये जीन जरूर होगा। अच्छा, मेंडल ने क्या कहा था कि दो जीन्स जो होते हैं या दो एलील्स जो होते हैं उनका इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट होता है, मतलब वो दोनों एक दूसरे से अलग होके कहीं भी जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे वो बात गलत हो गई मेंडल की, क्योंकि अगर वो एक ही क्रोमोसोम पे अगर वो दो, दोनों जीन हैं तो वो एक ही जगह पे जाएंगे ना, जिधर क्रोमोसोम जाएगा उधर ही जाएंगे, अलग तो हो नहीं सकते, ठीक है। और जितने, और इसी को, अ, जो है मॉर्गन ने कहा लिंकेज है जीन्स के बीच में। मॉ-, मॉर्गन ने कहा ये दोनों जीन जो है वो आपस में लिंक्ड है, ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। जुड़े हुए हैं बेसिकली ऐसा नहीं कि एकदम जुड़े हुए हैं, लेकिन ये जितने पास पास आपस में होंगे इनके एक साथ होने के चांसेस उतना ज्यादा होगा, ठीक। तो ये बताया मॉर्गन ने, और मॉर्गन ने दूसरा टर्म दिया, तो लिंकेज आपको समझ में आ गया। लिंकेज क्या हो गया, दो जीन्स जो होते हैं वो एक ही क्रोमोसोम पे हो गए, तो दोनों आपस में जुड़े हुए होंगे, जहां वो क्रोमोसोम जाएगा वहीं दोनों जीन जाएंगे, और यहाँ पे इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट वाला जो फैक्टर है वो खत्म हो जाता है। यहीं पे रिकॉम्बिनेशन क्या होता है कि रिकॉम्बिनेशन हमारा इस वाले में देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखो क्योंकि अलग-अलग क्रोमोसोम पे अलग-अलग जीन है तो आपको कई सारे कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे कॉम्बिनेशन आपको दिखाया भी गया है कि आपको, अ, ऑरेंज के साथ यहाँ पे ग्रीन मिल गया, ठीक है, येलो के साथ आपको रेड मिल गया, लेकिन यहाँ पे देखो यहाँ पे ऑरेंज के साथ रेड मिल गया और येलो के साथ ग्रीन मिल गया। तो ये कॉम्बिनेशंस अलग-अलग क्यों बन रहे हैं? कॉम्बिनेशन बन रहे हैं क्योंकि अलग-अलग, अ, क्या कहते हैं,
अलग अलग क्रोमोसोम पे एक एक जीन है, ठीक है। लेकिन अगर यहीं पे ये वाला केस होता कि एक ही जीन जो है, एक ही क्रोमोसोम पे दो जीन है या तीन जीन है, तो दोनों या तीनों जीन जो होते हैं वो आपस में लिंक रहते हैं थोड़ा बहुत, वो एक ही साथ चलते हैं, ठीक है। तो लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन आपको समझ में आ गया। और ये मैंने मतलब ऐसा नहीं है कि यहाँ पे लिंकेज दिखाया गया है, यहाँ पे रिकॉम्बिनेशन, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। मैंने यहाँ पे सिर्फ वो ले रखा है, एक एग्जाम्पल दे रखा है, तो इसको मैं इरेज भी कर देता हूँ, नहीं तो बाद में आपको आप फिर ढूंढेंगे इसके अंदर से कि लिंकेज कैसे हो गया, रिकॉम्बिनेशन कैसे हो गया। मैंने एग्जाम्पल ले रखा है बस, ठीक है। तो लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन अब देखो मेंडल के हिसाब से हम पढ़ते हैं, तो देखो सॉरी मॉर्गन के हिसाब से। तो जो मॉर्गन थे, इन्होंने, इन्हें पता था कि जो जीन्स थे, जो जो जीन्स ये मतलब ऑब्जर्व कर रहे थे वो एक्स क्रोमोसोम पे लोकेटेड थे। अच्छा, इन्होंने ये भी देखा सो क्विकली कि ये दोनों जीन्स जो हैं ये सेम क्रोमोसोम पे हैं, और अगर सेम क्रोमोसोम पे जो दोनों जीन होते हैं, when the two genes are on same chromosome, तो पेरेंटल जीन कॉम्बिनेशन बहुत ही ज्यादा होता है। पेरेंटल जीन कॉम्बिनेशन मतलब जो पेरेंट के तरह होता है, मतलब जो बच्चे हैं वो ज्यादातर पेरेंट्स के तरह होंगे, रिकॉम्बिनेशन कम होगा जब लिंकेज ज्यादा होगा, ठीक है, यही लिखा हुआ है। अच्छा, ये जो फिजिकल एसोसिएशन है इसी को मॉर्गन ने लिंकेज कहा और टर्म किया कॉइन, मतलब एक टर्म दिया जिसे हम लिंकेज कहते हैं। तो लिंकेज क्या है? किसी दो जीन का आपस में जुड़ा हुआ होना या कह लो एक ही क्रोमोसोम पे होना, जिससे कि वो थोड़ा आपस में लिंक रहते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा दूसरा टर्म मॉर्गन ने दिया रिकॉम्बिनेशन, जो कि नॉन पेरेंटल कॉम्बिनेशन को शो करता है, ठीक है, पेरेंट्स के अलावा कॉम्बिनेशन जो होते हैं उनको शो करता है। अच्छा, अब ये मॉर्गन ने एक और चीज देखा कि कुछ जीन्स ऐसे होते हैं जो कि काफी ज्यादा लिंक होते हैं, उसमें बहुत ही कम रिकॉम्बिनेशन होगा, ऑब्वियसली लिंक होंगे तो पेरेंट के तरह के दिखेंगे, है ना। अच्छा, कुछ जीन्स होते हैं जो कि लूजली लिंक्ड होते हैं, कम लिंक्ड होते हैं, तो उनमें हायर रिकॉम्बिनेशन होता है। इसी हायर और लोअर के रिकॉम्बिनेशन को यूज करके मॉर्गन के एक स्टूडेंट थे जिसे जिनका नाम था अल्फ्रेड स्टर्टिवेंट। जो अल्फ्रेड स्टर्टिवेंट थे, इन्होंने फ्रीक्वेंसी ऑफ रिकॉम्बिनेशन को यूज किया बिटवीन जीन पेयर्स और एक मैप बना दिया जिसे हम जेनेटिक मैप कहते हैं, जिसे हम जेनेटिक मैप कहते हैं। तो पूछा जाता है जेनेटिक मैप किस चीज पे बेस्ड है? फ्रीक्वेंसी ऑफ रिकॉम्बिनेशन, कितनी बार रिकॉम्बिनेशन हो रहा है इस चीज पे जेनेटिक मैप बेस्ड है। और जेनेटिक मैप दिया किसने? अल्फ्रेड स्टर्टिवेंट ने। अब मॉर्गन का जो क्रॉस है उसका फिगर दे रखा है और क्रॉस आप देख के समझ जाएंगे कि लिंकेज क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपको पेरेंटल और एफ वन जनरेशन और एफ टू जनरेशन दे रखी है, ठीक है। आपको क्रॉस करना नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये वाला सिलेबस में हमारे है नहीं, आपको सिर्फ देखना है कि कैसे हुआ। तो देखो पहला क्रॉस जो है ए क्रॉस, जहाँ पे हमने फीमेल रखा है, मेल रखा है, येलो और व्हाइट फीमेल है और वाइल्ड टाइप का इसी का मेल है, ठीक है। तो यहाँ पे रिकॉम्बिनेशन हुआ, एफ वन जनरेशन बना, एफ टू जनरेशन देखो, एफ टू जनरेशन में बहुत ही मतलब खास बात है, ठीक है। एफ टू जनरेशन देखो, एफ टू जनरेशन में पेरेंटल टाइप 98.7% मिला, और रिकॉम्बिनेंट कितने मिले? 1.3 परसेंट। किस, इसका मतलब क्या हुआ? पेरेंट के तरह वन नाइन्टी एट पॉइंट सेवन मतलब जो जीन्स थे वो बहुत ही टाइटली लिंक्ड थे, मतलब जहाँ पे पहला जीन गया होगा वहीं पे दूसरा जीन गया होगा, इसीलिए ज़्यादातर देखो 99% के आसपास जो प्रोजेनी है वो पेरेंट की तरह दिख रहे हैं। क्रॉस बी में देखो पेरेंटल टाइप 62.8% मिला, रिकॉम्बिनेंट टाइप 37.2% मिले। इसका मतलब जो जीन्स थे वो लूजली लिंक्ड थे, लिंक अभी भी है, लिंकेज अभी भी है लेकिन कम है, इसी वजह से यहाँ पे पेरेंटल टाइप 62% है और रिकॉम्बिनेंट 37%, यानी रिकॉम्बिनेंट थोड़ा बढ़ गया, ठीक है, और पेरेंटल टाइप थोड़ा कम हो गया। तो इसमें समझ में आ रहा है आपको क्यों हुआ ऐसा? अच्छा, एक दिमाग में क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि भाई मान लेते हैं ये एक क्रोमोसोम है और यहाँ पे, यहाँ पे ए जीन है और यहाँ पे बी जीन है, तो दोनों का आपस में लिंकेज है, तो जहाँ ये क्रोमोसोम जाना चाहिए उसी के अंदर ये दोनों जाने चाहिए। तो 1.3% जो होते हैं इनमें रिकॉम्बिनेशन क्या हुआ? रिकॉम्बिनेशन क्यों हुआ? क्योंकि सारे के सारे पेरेंट की तरह दिखने चाहिए। भाई ऐसा तो है नहीं कि क्रोमोसोम टूट के चला जाता है, क्रोमोसोम तो पूरा का पूरा जाता है, तो ए बी दोनों चले जाने चाहिए। तो ऐसा क्यों हुआ कि कुछ परसेंट जो है वो रिकॉम्बिनेंट भी मिल रहा है? तो ऐसा इस वजह से हुआ क्योंकि आपने एक प्रोसेस सुनी होगी क्रॉसिंग ओवर, ये आपने मियोसिस में पढ़ा होगा। मियोसिस में क्रॉसिंग ओवर होता है। क्रॉसिंग ओवर में क्या होता है? जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज होता है, genetic material is exchanged, genetic material का एक्सचेंज हो जाता है क्रोमोसोम के बीच में, यानी कुछ जेनेटिक मटेरियल, या लेते हैं ये एक क्रोमोसोम है और ये दूसरा क्रोमोसोम है, ठीक है, यहाँ पे इसके पास सी और डी जीन है, इनके बीच में कुछ जेनेटिक मटेरियल जब क्रॉसिंग ओवर होता है तो जेनेटिक मटेरियल का इनके बीच में एक्सचेंज हो जाता है, जिससे कि कुछ जो बी पार्ट है वो ए से अलग हो सकता है, इसीलिए हमारे पास कुछ जो है रिकॉम्बिनेंट भी मिलते हैं, ठीक है। क्रॉसिंग ओवर की प्रोसेस अगर ना होती तो हमारे पास रिकॉम्बिनेंट जीरो मिलते हैं, सिर्फ हमारे पास अगर जीन लिंक होता तो सिर्फ हमारे पास hundred percent parents parental combination मिलते हैं, ठीक है। अब आते हैं पॉलीजेनिक। अब समझ लो ज्यादातर चीजें हमने पढ़ चुकी, थोड़ा बहुत बाकी है इस चैप्टर में, ठीक है, कुछ खास अब रह नहीं गया है। तो अब आते हैं पॉलीजेनेटिक, पॉलीजेनिक Inheritance पे। पॉलीजेनिक Inheritance क्या होता है? देखो, देखो हमारे पास अगर ह्यूमन की बात करें तो सिर्फ टॉल और शॉर्ट पीपल नहीं होते हैं, हमारे पास एक पूरा रेंज है हाइट का, है ना, कि 4 फीट से लेके 7 फीट तक लड़के, मतलब लड़के लड़कियाँ जो भी हैं, पूरी की पूरी एक रेंज है हाइट, तो उससे टॉल और शॉर्ट नहीं होते। तो जो ऐसे ट्रेट्स होते हैं जिनमें कि पूरी की पूरी रेंज होती है, वो 3 या 3 से ज़्यादा जीन्स जो है मिलके कंट्रोल करते हैं, और इसी वजह से इनको कहते हैं पॉलीजेनिक ट्रेट। तो पॉलीजेनिक मतलब कई सारे जीन्स मिलके एक चीज कंट्रोल कर रहे हैं। क्या एक चीज है? हाइट। हाइट को मिलके कई सारे जीन कंट्रोल कर रहे हैं। ऐसे ही जो हमारे स्किन का कलर होता है, वो ए बी और सी नाम के जीन्स होते हैं जिनसे, जिनके द्वारा कंट्रोल किया जाता है। अब ए सी ए बी सी में capital A capital B capital C होता है और small A small B small C होता है, ठीक है। तो capital A capital B capital C जो होगा, to understand human dominant responsible for dark skin colour, capital A capital B capital C अगर अंदर, आपके अंदर है तो स्किन का कलर डार्क होगा, small A small B small C है अगर आपके अंदर तो लाइट स्किन कलर होगा। तो देख रहे हो यहाँ पे तीन जीन मिलके ए बी सी तीन अलग अलग जीन मिलके यहाँ पे, तीन एलील मिलके यहाँ पे क्या कहते हैं हमारी स्किन के कलर को कंट्रोल कर रहे हैं। तो इसको हम कहते हैं पॉलीजेनिक Inheritance, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा है capital A capital B capital C का जो कॉम्बिनेशन होगा इसमें डार्केस्ट स्किन कलर होगा, ठीक है। और जो small A small B small C का कॉम्बिनेशन होगा इसमें लाइटेस्ट स्किन कलर होगा, ठीक है। तो ये होता है पॉलीजेनिक Inheritance. यहाँ पे ए बी सी क्या है, जीन है, तभी तो कैपिटल ए कैपिटल ए मतलब ए, ए जीन है उसका दो एलील, ठीक है। तो पॉलीजेनेटिक Inheritance ये है जो कि, और इसका दो एग्जांपल आप याद रखिएगा, हाइट हमारी और हमारा कलर। पीरियोट्रॉपी मैंने एक ऑलरेडी बता दिया था, पीरियोट्रॉपी है ना, जो क्या था हमारा starch seed synthesis in pea seed है ना, स्टार्च ग्रेन सिंथेसिस के बारे में बताया था हमने। तो एक ही जीन जो होता है वो कई सारे फिनोटाइप को कंट्रोल कर सकता है, मतलब कई सारे कैरेक्टर्स को कंट्रोल कर सकता है, इसको हम कहते हैं पीरियोट्रॉपिक जीन, ठीक है। पहले क्या हो रहा था, देखो जी इसमें क्या हो रहा था, कैरेक्टर हमारा एक ही था, उसको कई सारे मिलकर कंट्रोल कर रहे थे पॉलीजेनिक में। कैरेक्टर जैसा हमारी हाइट एक कैरेक्टर है, उस हाइट को, हाइट हमारी इतनी भी हो सकती है, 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 इसमें इतनी भी हो सकती है। तो ये हाइट की रेंज है हमारी, और इस हाइट की रेंज को कौन कंट्रोल कर रहा था, तीन जीन मिलकर कंट्रोल कर रहे थे, है ना, तीन या फिर तीन से ज्यादा। ऐसे ही स्किन का कलर भी तीन या तीन से ज्यादा, तो एक ही कैरेक्टर था उसको कई सारे जीन कर रहे थे, तो पॉलीजेनिक। अब यहाँ पे एक ही जीन है वो, लेकिन एक से ज्यादा कैरेक्टर को कंट्रोल कर रहा है, उसको कहते हैं पॉलीजेनिक, सॉरी पीरियोट्रॉपिक इन जीन, ठीक है। अब इसका एग्जाम्पल आपको दे रखा है, एक डिसीज है फिनाइल कीटोन्यूरिया। फिनाइल कीटोन्यूरिया जो है ये म्यूटेशन की वजह से होती है, जिससे क्या होता है कि एक एंजाइम होता है फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज, ये म्यूटेट हो जाता है, ये काम नहीं करता है, ठीक है। तो फिनाइल कीटोन्यूरिया के बारे में आप पढ़ेंगे भी आगे चल के, जो जेनेटिक्स डिसीजेस हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें मेंटल रिटार्डेशन होता है, हेयर का पिगमेंटेशन नहीं होता, हेयर में कमी हो जाती है और स्किन का पिगमेंटेशन जो होता है वो हो जाता है, ठीक है। तो पीरियोट्रॉपी जो है उसका एक एग्जांपल फिनाइल कीटोन्यूरिया आप याद कर सकते हैं। अब आते हैं सेक्स डिटर्मिनेशन पे। तो मैकेनिज्म ऑफ सेक्स डिटर्मिनेशन जो होता है ये, ये सबसे पहले इंसेक्ट पे देखा गया था, कहीं लिखा होगा यहीं पे देखो, द इनिशियल क्लू कैरिड, हाँ देखो, traced back to some of the experiments carried out in insect. तो सबसे पहले जो सेक्स डिटर्मिनेशन के जो कई सारे वो थे एक्सपेरिमेंट्स थे वो इंसेक्ट्स पे किए गए थे, ठीक है।
हेनकिन जो है इन्होंने क्या किया कि काफी टाइम पहले इन्होंने एक बॉडी ऑब्जर्व की जिसका नाम इन्होंने एक्स बॉडी दे रखा था। अब एक्स बॉडी जो है इसी को आज हम एक्स क्रोमोसोम कहते हैं, ठीक है। हेनकिन ने देखा कि जब स्पर्मेटोजेनेसिस होती है या स्पर्म बनते हैं, कई इंसेक्ट के ऊपर हुआ था इनका मतलब एक्सपेरिमेंट, तो जब स्पर्म बनते हैं तो आधे में 50% में जो स्पर्म है उसमें हमें एक्स बॉडी देखने को मिलती है। 50% में बेसिकली एक्स देखने को मिलता है, 50% में वाई, क्योंकि हमारे पास जो इंसेक्ट्स होते हैं उनके पास एक्स और वाई क्रोमोसोम होता है, सेक्स क्रोमोसोम जो होते हैं, तो 50% स्पर्म में एक्स क्रोमोसोम होता है, 50 में वाई, है ना। तो आगे चल के पता चला कि जो एक्स बॉडी है हेंकिन की वो एक्चुअली एक क्रोमोसोम है जिसे हम एक्स क्रोमोसोम कहते थे, है ना। It was given the name X chromosome, जिसे एक्स क्रोमोसोम कहा जाता है। अब अब देखो यहाँ पे पहला है हमारे पास X O type sex determination. ये इंसेक्ट्स में देखा जाता है, कई सारे इंसेक्ट्स में देखा जाता है। और इसमें क्या होता है, जो फीमेल होती है उसके पास उसके पास एक एडिशनल एक्स क्रोमोसोम होता है। बेसिकली इसको आप इस तरीके से लिखते हो, देखो देखिए फिगर दे रखा है क्या, नहीं दे रखा है। तो देखो एक्स ओ वाला जो होता है इसको आप इस तरीके से लिखते हो, एक्स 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 ओ टाइप। अब ये जो एक्स एक्स होता है ये फीमेल होती है, ठीक है। जैसे हमारे ह्यूमन की बात करें तो हमारे अंदर भी फी, जो फीमेल्स होती हैं उनमें एक्स एक्स होता है, है ना। और एक्स ओ जो होता है ये मेल होता है। अब जो ओ लिखा हुआ है ये एक्चुअली ओ नहीं है, ये जीरो है। जीरो क्यों है? क्योंकि यहाँ पे एक ही क्रोमोसोम होता है एक्स क्रोमोसोम, और दूसरा वाला क्रोमोसोम एब्सेंट ही होता है। तो अगर फीमेल के पास दस क्रोमोसोम है तो मेल के पास नौ ही क्रोमोसोम होते हैं। तो इसको हम कहते हैं एक्स ओ टाइप फीमेल, मतलब सेक्स डिटर्मिनेशन, जहाँ पे फीमेल के पास एक्स ओ होता है, मेल के पास एक्स ओ होता है, जो कि एक्चुअली एक क्रोमोसोम कम होता है, ठीक है। तो ये ऐसे याद रखना आप। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे बाकी वही लिखा हुआ है एक्स एक्स, है ना। एक्स एक्स जो होती है उसमें एक एडिशनल मतलब एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम होता है, जबकि जो स्पर्म्स होते हैं उनमें कुछ में एक्स क्रोमोसोम रहेगा सिंगल और कुछ में एक्स क्रोमोसोम भी नहीं रहेगा, इसीलिए हम एक्स ओ लिखते हैं, वो मतलब जीरो यानी कि नहीं है, ठीक है। अच्छा अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा दूसरा और तीसरा नीचे रखा है। यहाँ पे एक चीज आपको बताई है, सेक्स क्रोमोसोम और ऑटोसोम। जैसे हमारे अंदर forty four, forty six chromosome total होते हैं, 46 में से 44 क्रोमोसोम जो होते हैं वो एक्स ऑटोसोम उनको कह लेते हैं, कहते हैं, ठीक है। बाकी जो बचे हुए हैं जिनको हम एक्स एक्स या फिर एक्स वाई कहते हैं, वो दोनों जो है वो हमारे सेक्स क्रोमोसोम होते हैं, ठीक है। तो मेल में सेक्स क्रोमोसोम कौन से होते हैं, एक्स वाई, और फीमेल में एक्स एक्स। तो यही है ऑटोसोम और सेक्स क्रोमोसोम में डिफरेंस, ठीक है। अच्छा बाकी के जो सेक्स डिटर्मिनेशन है हम फिगर में देखते हैं। तो पहला sex determination X Y type का है, जो कि हमारे अंदर ड्रोसोफिला के अंदर भी देखने को मिलता है और ह्यूमन के अंदर भी, ठीक है। यहाँ पे देखो ए फिगर और बी फिगर दोनों एक्स वाई टाइप का डिफरेंस मतलब सेक्स डिटर्मिनेशन है। यहाँ पे जो मेल होता है वो एक्स वाई क्रोमोसोम अगर मिलते हैं तो मेल बनता है, एक्स एक्स बनता है तो फीमेल बनती है, ठीक है। ऐसे ड्रोसोफिला में भी एक्स वाई बनता है तो फीमेल बनेगी, सॉरी मेल बनेगा, और एक्स एक्स मिलेगा तो यहाँ पे फीमेल बनेगी, ठीक है। तीसरा है सी वाला जो कि बर्ड्स में देखने को मिलता है, जिसे हम Z Z Z W type कहते हैं। अगर जेड डब्ल्यू है तो यहाँ पे फीमेल बनेगी और जेड जेड है तो यहाँ पे मेल बनेगा। अब यहाँ पे देखो एक चीज, कि हमारे और ड्रोसोफिला में जो मेल है वो हेट्रोजाइगस क्रोमोसोम से बन रहा है, ठीक है, एक्स वाई से बन रहा है, यहाँ पे भी एक्स वाई से बन रहा है, ठीक है। लेकिन जो बर्ड्स होती हैं उनमें जो मेल बन रहा है वो देखो होमोजाइगस से बन रहा है, यानी जेड जेड से बन रहा है। तो यहाँ पे जो हम, हम अपनी बात करें और ड्रोसोफिला की बात करें तो हम कहते हैं हमारे अंदर मेल हेट्रोगेमी है। मेल हेट्रोगेमी मतलब मेल जो सेक्स क्रोमोसोम्स है वो अलग अलग है, लेकिन जो ड्रोसोफ ये बर्ड्स है, जो बर्ड्स के अंदर फीमेल हेट्रोगेमी है, यानी कि जो फीमेल सेक्स क्रोमोसोम है वो अलग अलग है, मेल वाले सेम होते हैं, ठीक है। तो देखो यही सारी चीजें यहाँ पे लिखी हुई हैं। एक्स वाई सेक्स डिटर्मिनेशन जो है कुछ इंसेक्ट्स में देखा जाता है, मैमल्स में भी देखा जाता है, ठीक है। जहाँ पे जो एक्स क्रोमोसोम का अगर पेयर होगा तो मेल हो जाएगा, अगर एक्स वाई होगा तो फीमेल हो जाएगी, ठीक है। सॉरी <laughs> उल्टा बोल दिया मैंने, है ना। एक्स वाई होगा तो मेल हो जाएगा और एक्स एक्स होगा तो फीमेल हो जाएगी। देखो फीमेल है a pair of X chromosome, ठीक है। अच्छा दूसरा है एक्स ओ टाइप, जो कि एक्सो टाइप जो कि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, इंसेक्ट्स में देखने को मिलता है, ठीक है। एक्स वाई टाइप भी हम पढ़ चुके हैं। और मेल हेट्रोगेमिटी क्या होती है ये भी हम पढ़ चुके हैं, जहाँ पे मेल जो होता है वो उसमें हेट्रोगेमस आपको क्रोमोसोम्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। और फीमेल हेट्रोगेमी भी आप देख चुके हैं, बर्ड्स में देखने को मिलती है, ठीक है। तो बेसिकली ये जो फिगर है ये इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। इसमें देखो ए बी में ह्यूमंस और ड्रोसोफिला में एक्स एक्स क्रोमोसोम जो होता है वो फीमेल बनाता है और एक्स वाई यानी हेट्रोगेमेटिक वो जो है मेल बनाता है, ठीक है, इसलिए मेल हेट्रोगेमी कहते हैं। अच्छा बर्ड्स में जो फीमेल होती है उसके अंदर जेड वाई होता है, जेड डब्ल्यू होता है और मेल के अंदर जेड जेड होता है, जो कि फीमेल हेट्रोगेमिटी का एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे देखो फीमेल हेट्रोगेमिटी का एग्जाम्पल भी दे रखा है और यहाँ पे जेड डब्ल्यू क्रोमोसोम के बारे में बताया गया है, ठीक है। ह्यूमन में सेक्स डिटर्मिनेशन कैसे होता है ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, कुछ एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे भी कुछ एक्स्ट्रा आपको पढ़ना नहीं है, ये हम सारा पढ़ चुके हैं, आप इसको पढ़ चुके हो, आप इसको चाहो तो एक बार ऊपर से नीचे तक पढ़ लेना, कुछ एक्स्ट्रा नहीं है, ठीक है। अब यही चीज बताया जाएगा कि एक्स एक्स जो होता है वो फीमेल बनाता है और एक्स वाई जो होता है वो मेल बनाता है, ठीक है। हाँ, हनी बी का सेक्स डिटर्मिनेशन हमें पढ़ना है, ये इंपॉर्टेंट है। तो हनी बी का सेक्स डिटर्मिनेशन हमें पढ़ना है और जो हनी बी में सेक्स डिटर्मिनेशन होता है इसका एक स्पेशल नाम होता है जिसे हम कहते हैं हैप्लोडिप्लॉइड सेक्स डिटर्मिनेशन सिस्टम। अब इसमें होता क्या है ये हम इसी फिगर से समझेंगे, ठीक है। फिगर तो ध्यान दो, ठीक है। तो देखो एक्चुअली होता क्या है, हनी बी में जो फीमेल होती है उसमें 32 क्रोमोसोम होते हैं, लेकिन जो मेल होता है उसमें सिर्फ 16 क्रोमोसोम होते हैं। इसीलिए हम कहते हैं हैप्लोडिप्लॉइड, क्योंकि देखो यहाँ पे मेल जो होता है ये हैप्लॉइड है, इसके पास आधे क्रोमोसोम है, फीमेल के पास 32 है, ठीक है। अच्छा फीमेल जो होता है इसमें मियोसिस होता है, फीमेल जो होती है इसके अंदर मियोसिस होता है जिससे कि गैमीट्स बनते हैं, और गैमीट्स में देखो 16 और 16 क्रोमोसोम यहाँ पे है।
ठीक है। अच्छा, मेल जो होता है इसमें माइटोसिस से गैमीट बनते हैं, और माइटोसिस क्योंकि हुआ तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम उतने ही रहेंगे। देखो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस आ गया ना, फीमेल में मियोसिस होता है तो गैमीट बनते हैं और मेल में माइटोसिस के थ्रू गैमीट बनते हैं। अच्छा, अगर ये फीमेल जो है इसमें जो गैमीट बना है, अगर ये डायरेक्ट जो गैमीट बना है ये गैमीट आगे चल के डायरेक्ट डेवलपमेंट कर ले बिना फर्टिलाइजेशन के, कोई फर्टिलाइजेशन हुआ, कोई क्रॉस नहीं हुआ, बिना फर्टिलाइजेशन के अगर डेवलपमेंट हो जाए तो मेल बन जाता है जिसके अंदर 16 क्रोमोसोम होते हैं, और इसी को हम कहते हैं पार्थेनोकार्पी, सॉरी पार्थेनोजेनेसिस, है ना। पार्थेनोकार्पी फ्रूट्स के लिए टर्म यूज किया जाता है, उसमें भी वही होता है कि फीमेल जो, अ, फ्लावर होता है वो प्लांट बना लेता है, ठीक है। पार्थेनोजेनेसिस एनिमल्स के लिए यूज किया जाता है। पार्थेनोजेनेसिस में क्या होता है, फीमेल जो हमारा गैमीट होता है वो बिना फर्टिलाइजेशन के, अ, मतलब डेवलप कर लेता है एक ऑर्गेनिज्म को, तो इसे हम कहते हैं पार्थेनोजेनेसिस, ठीक है। तो बिना फर्टिलाइजेशन के अगर डेवलप हो गया तो हमें मेल मिलेगा और इस मेल को हम ड्रोन कहेंगे। तो ड्रोन कैसे बनता है, बिना फर्टिलाइजेशन के बनता है या कह लो पार्थेनोजेनेसिस से बनता है, ठीक है। लेकिन अगर यही फीमेल गैमीट जो है 16 क्रोमोसोम वाला, ये मेल वाले के जो 16 क्रोमोसोम का गैमीट है ये इससे मिल जाए तो अब 16 और 16 टोटल 32 क्रोमोसोम हो जाएंगे और हमारे पास एक फीमेल हनी भी मिल जाएगी। तो इसको कहते हैं हैप्लोडिप्लॉइड सेक्स डिटर्मिनेशन मेथड, ठीक है। यही इतनी चीज आपको यहाँ पे फिगर में लिखी हुई दे रखी है इसमें, ठीक है। तो देखो अगर यूनियन, यूनियन मतलब फर्टिलाइजेशन बेसिकली यहाँ का आ गया जुड़ना, यूनियन मतलब होता है जुड़ना, ठीक है। एक सेकंड रुको। अगर यूनियन होता है स्पर्म का और एग का तो इससे फीमेल बनती है, और फीमेल भी, जो फीमेल भी होती है दो तरह की होती है, क्वीन और वर्कर, ठीक है। अच्छा, अगर अनफर्टिलाइज्ड एग जो है वो डेवलप कर जाता है तो उससे मेल बनता है जिसे हम ड्रोन कहते हैं, और जो ड्रोन होता है ये बेसिकली पार्थेनोजेनेसिस से बन गया है ना। तो जो अनफर्टिलाइज्ड एग है वो लगा अपने आप ही डेवलप कर गया, बिना फर्टिलाइजेशन के ही बन गया, तो हम कहते हैं पार्थेनोजेनेसिस। इसका मतलब कि males have half number of chromosomes than that of female, male के पास आधा क्रोमोसोम ही रहता है फीमेल के कंपैरिजन में, इसी को हैप्लोडिप्लॉइड सेक्स डिटर्मिनेशन कहते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट क्या सिंपल सा पॉइंट दे रखा है कि यहाँ पे जो मेल प्रोड्यूस होंगे उनके पास फादर नहीं होंगे और ना ही सन हो सकते हैं, ना उनका फादर कोई होगा ना सन हो सकता है, क्योंकि मेल किससे बन रहा है, फीमेल से, तो माँ है उनकी लेकिन पापा तो है ही नहीं क्योंकि फर्टिलाइजेशन हुआ ही नहीं, और सन भी नहीं हो सकता क्योंकि मेल आगे चल के मेल नहीं बना सकता है, मेल आगे चल के सिर्फ फीमेल बनाएगा क्योंकि यहाँ से फर्टिलाइजेशन होगा, ठीक है। तो जो मेल है वो उसके पास ना फादर होगा ना सन होगा, लेकिन उसके पास ग्रैंड फादर और ग्रैंड सन हो सकता है, ठीक है। ग्रैंड फादर क्यों होगा, क्योंकि ये जो फीमेल है जिससे मेल डेवलप हुआ है ये तो किसी मेल से डेवलप हुई है ना, तो ये जो है ये लाइन थोड़ी सी आप ध्यान रखिएगा कि इनके पास पापा और बेटे नहीं हो सकते, लेकिन ग्रैंड फादर और ग्रैंड सन हो सकते हैं इनके अंदर, ठीक है।
अब आते हैं अपने अगले टॉपिक पे, म्यूटेशन, उसके बाद जेनेटिक डिसऑर्डर हम पढ़ेंगे। बहुत लंबा चैप्टर है ना। म्यूटेशन की बात करते हैं। म्यूटेशन जो है डीएनए का सीक्वेंस जो होता है वो चेंज हो जाए तो उसे हम कहते हैं म्यूटेशन हो जाना, ठीक है। हाँ, रिकॉम्बिनेशन से डीएनए आपको देखा था कि रिकॉम्बिनेंट होता था तो जो डीएनए होता था उसके नए कॉम्बिनेशन बनते थे, है ना, तो उससे भी वेरिएशन होता था और म्यूटेशन से भी वेरिएशन होता है, ठीक है। अगर म्यूटेशन कैसे होता है, अगर डिलीशन हो जाए मतलब लॉस हो जाए या फिर गेन हो जाए, जिसे हम इंसर्शन या डुप्लीकेशन कहते हैं, of a segment of DNA, DNA का कुछ हिस्सा कट जाना, कट के खो जाना या कुछ हिस्सा एक्स्ट्रा आ जाना, इसी सबसे म्यूटेशन होता है, ठीक है। जैसे जो कैंसर सेल्स होती हैं इनमें नॉर्मली क्रोमोसोम का एब्रेरेशंस, मतलब आप कह सकते हैं क्रोमोसोम का म्यूटेशन आपको नॉर्मली देखने को मिल जाता है कैंसर वाली जो सेल्स होती हैं उनके अंदर, ठीक है। अब हाँ, यहाँ पे एक और चीज दे रखा है जो कि अभी आप नहीं समझेंगे, जिसे हम लिखे हैं फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन। ये चैप्टर फाइव में, यानी अगले चैप्टर में हम इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें अभी कुछ समझने की जरूरत नहीं, इसको ऐसे लिखा रहने देना। हम्म, देखो म्यूटेशन कराने वाले को हम म्यूटाजन कहते हैं। जैसे कि यूवी रेज हो गई, यूवी रेज हो गई और कई सारे केमिकल्स होते हैं जो कि म्यूटाजन होते हैं जिनसे म्यूटेशन हो जाता है, तो म्यूटेशन कराने वाले को म्यूटाजन कहते हैं। अब हम आते हैं जेनेटिक डिसऑर्डर यानी जेनेटिक डिसीजेस पढ़ने वाले हैं, जिसमें पहले हम पढ़ेंगे पेडिग्री एनालिसिस, जो कि हेल्पफुल होती है जेनेटिक डिसीज को पता लगाने के लिए। तो देखो पेडिग्री एनालिसिस में कई सारे सिंबल यूज किए जाते हैं, जैसे ऐसे स्क्वायर हो तो मेल होता है, ये सर्कल हो तो फीमेल होता है, ठीक है। अगर ये इस तरीके से हो तो सेक्स अनस्पेसिफाइड, यानी उसका सेक्स हमें नहीं पता है, ठीक है। अगर कलर्ड हो तो मतलब अफेक्टेड है, किसी डिसीज से ये पीड़ित है, ठीक है। अगर कलर ना हो तो अभी अफेक्टेड नहीं है, ठीक है। अगर दो के बीच में मेल और फीमेल के बीच में सिंगल लाइन है तो मेटिंग दर्शाती है। अगर दो के बीच में मेल और फीमेल के बीच में डबल लाइन है तो रिलेटिव्स के बीच में मेटिंग दर्शाती है, ठीक है, जिसे हम कॉन्सेज्यूनस मेटिंग भी कहते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर ऐसे हमने मेल दे रखा है या फीमेल रखा है, इनकी क्रॉसिंग हुई तो जो सबसे पहले चाइल्ड हमने लिखा हुआ है ये पहले पैदा हुआ है, ये वाला चाइल्ड जो लिखा है ये बाद में पैदा हुआ, तो जो आगे है यानी फीमेल पहले पैदा हुई है, फिर मेल वाला बाद में, ठीक है। अगर इन दोनों से कोई एक चाइल्ड पैदा हुआ है, चाइल्ड जो है वो कलर्ड है, अभी रेड कलर का दिखा रहा है, तो मतलब जो पैदा हुआ है डिसीज है वो चाइल्ड है उसके अंदर डिसीज है, मेल चाइल्ड इज डिसीज्ड, ठीक है। तो ये कई सारे क्या कहते हैं वो है। अच्छा, फाइव लिखा हुआ है यहाँ पे अंदर, तो मतलब फाइव अनअफेक्टेड ऑफस्प्रिंग है और जिनका सेक्स जो है वो अननोन है। तो इस तरीके से सिंबल्स यूज किए जाते हैं पेडिग्री एनालिसिस में। सेवरल जनरेशन ऑफ फैमिली, किसी फैमिली के कई सारी जनरेशन को हम पेडिग्री एनालिसिस के द्वारा देख सकते हैं उनके जेनेटिक डिसीजेस को देखने के लिए, ठीक है।
हाँ देखो देखो जेनेटिक जो डीएनए होता है यही कैरियर होता है जेनेटिक इन्फॉर्मेशन का, मतलब डीएनए ही जो होता है वही में जेनेटिक इन्फॉर्मेशन बेसिकली वही है। तो अगर जेनेटिक डिसीज होती है वो एक दूसरे, एक पर्सन से दूसरे में फैल सकती है, ठीक है। हाँ, अब आते हैं मेन पॉइंट पे जो कि हमें पढ़ना है, जिससे क्वेश्चंस ज़्यादा आएंगे, मेंडेलियन डिसऑर्डर। तो मेंडेलियन डिसऑर्डर बेसिकली होता है क्रोमोसोम के खराब होने की वजह से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो जाए क्रोमोसोम में, ठीक है। तो जो जेनेटिक डिसीज होते हैं इनको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, दो कैटेगरी में, मेंडेलियन डिसऑर्डर और क्रोमोसोमल डिसऑर्डर, ठीक है। जो मेंडेलियन डिसऑर्डर होता है ये अल्ट्रेशन या म्यूटेशन ऑफ सिंगल जीन, अगर किसी एक जीन में कोई दिक्कत हो जाए उससे जो डिसीज होती है उसे हम कहते हैं मेंडेलियन डिसऑर्डर। तो किसी एक जीन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो क्रोमोसोम जो होता है उस पर कई सारे जीन हो सकते हैं, उसमें किसी एक जीन में कोई प्रॉब्लम हो गई तो हम कहते हैं मेंडेलियन डिसऑर्डर हो जाता है, ठीक है। अच्छा, इस तरह के मेंडेलियन डिसऑर्डर जो होते हैं ये फैमिली में ट्रेस किए जा सकते हैं पेडिग्री एनालिसिस के द्वारा। कई सारे नाम आपको दे रखे हैं जैसे haemophilia, cystic fibrosis, sickle cell anaemia, colour blindness और फिनाइल कीटोन्यूरिया, सारे मेंडेलियन डिसऑर्डर हैं, हम पढ़ेंगे, ठीक है। थैलासीमिया एक्सेट्रा, ये सारे हम पढ़ेंगे। अच्छा, हम यहाँ पे कई सारे एक्स लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अच्छा, क्योंकि एक्स लिंक है तो ये फीमेल से मेल में जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि देखो मान लेते हैं ये आपके फादर है और ये आपकी मदर है, ठीक है। तो फादर के पास एक्स वाई होगा और मदर के पास एक्स एक्स होगा। अगर एक मेल बच्चा पैदा हो रहा है, अगर अगर एक मेल बच्चा पैदा हो रहा है तो अब इसे उसके पास एक्स वाई होना चाहिए। तो देखो वाई जो है वो तो सिर्फ फादर के पास है, तो वाई जो है वो फादर से आया है और एक्स मदर से है। तो कोई भी एक्स लिंक रिसेसिव डिसऑर्डर है तो वो फीमेल मदर से या कह लो आपकी मदर से आपके अंदर आ सकती है, ठीक है। X link recessive disorder father से मेल चाइल्ड के अंदर नहीं आ सकता, लेकिन फादर से फीमेल के अंदर जा सकता है। क्यों? क्योंकि फीमेल चाइल्ड क्या होती है, एक्स और एक्स, एक्स एक्स होती है। तो एक मेल से एक्स आता है और एक फीमेल से एक्स आता है। तो यहाँ पे यही चीज लिखा हुआ है कि एक्स लिंक्ड रिसेसिव जो आते हैं डिसऑर्डर है, फीमेल से मेल प्रोजेनी में जा सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आपको पेडिग्री एनालिसिस दे रखी, दे रखी है एक ऑटोसोमल डोमिनेंट ट्रेट की, और यहाँ पे एक ही एग्जांपल आपके सिलेबस में भी है, मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी नाम का एक एग्जांपल है। मसल की बीमारी होती है, ये जेनेटिक डिसऑर्डर है, और ये हमारी क्या कहते हैं ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसीज है, ठीक है, डिसऑर्डर है। और एक आपको ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट दे रखा है। अब देखो ऑटोसोम का मतलब आपको समझ में आ गया ना, अगर सेक्स लिंक कहा जाए तो मतलब वो एक्स या वाई क्रोमोसोम से लिंक्ड है, एक्स क्रोमोसोम जहां जाएगा वो डिसीज उसी के हिसाब से ट्रांसफर होगी। ऑटोसोम कहा गया है तो उसमें हमारे बाकी के सारे आ जाते हैं, ठीक है, एक्स वाई छोड़ के बाकी जो है वो सारे ऑटोसोम है। तो ये दोनों डिसीजेज दो रखी है, मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी और सिकल सेल एनीमिया, ये दोनों ऑटोसोमल है, ठीक है। लेकिन मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी जो है ये ऑटो, ऑटोसोमल डोमिनेंट है, और जो सिकल सेल एनीमिया जो है ये ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है, और दोनों की एनालिसिस आपको पेडिग्री एनालिसिस ए और बी फिगर में दे रखी है, ठीक है।
इसको याद नहीं करना है, ऐसा नहीं है कि इसको रटना है, ठीक है, जरूरी नहीं है इसको रटना। तो अब हम एक एक करके डिसीजेस पढ़ेंगे, जिसमें से पहले हमें पढ़ना है कलर ब्लाइंडनेस। कलर ब्लाइंडनेस में क्या होता है कि जो आपके आंखों में कोन्स होती हैं उनमें रेड और ग्रीन कोन में डिफेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो आपकी आंखों में दो तरह की सेल पाई जाती है रेटिना के ऊपर, है ना, रॉड और कोन। तो जो कोन होती हैं ये आर जी बी यानी रेड ग्रीन और ब्लू होती है, रेड ग्रीन में आपके अंदर डिफेक्ट आ जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि आप रेड और ग्रीन कलर में डिस्क्रिमिनेट नहीं कर पाते, फेलियर टू डिस्क्रिमिनेट मतलब डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते। बेसिकली क्या होता है कि रेड और ग्रीन कलर अगर आपके बगल बगल रख दिए जाएं तो आप उनमें डिफरेंस नहीं बता पाएंगे कि कौन सा रेड है कौन सा ग्रीन है, है? ऐसा नहीं होता कि आपको दिख ही नहीं रहा है, दिखता है आपको, ठीक है। अच्छा, ये होता क्यों है? क्योंकि एक जीन होता है जिसमें म्यूटेशन हो जाता है और ये जीन जो है वो एक्स क्रोमोसोम पे प्रेजेंट है, इसीलिए हम इसको कह सकते हैं सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर, क्योंकि यहाँ पे सेक्स क्रोमोसोम इन्वॉल्व है, है ना। एक्स और वाई जो दोनों हैं ये सेक्स क्रोमोसोम है, जबकि यहाँ पे देखो ऑटोसोमल लिखा है, है ना, मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी की वजह से, डिस्ट्रॉफी के लिए, और यहाँ पे भी ऑटोसोमल लिखा हुआ है क्योंकि सिकल सेल एनीमिया ये दोनों ऑटोसोमल रिसेसिव है। जबकि कलर ब्लाइंडनेस क्या है, सेक्स लिंक्ड रिसेसिव है, जिसे आप एक्स लिंक्ड रिसेसिव भी कह सकते हैं। अच्छा, ये जो डिसीज है आठ परसेंट मेल में होती है और पॉइंट फोर परसेंट फीमेल में होती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि, क्योंकि जो जीन्स होते हैं ये एक्स क्रोमोसोम पे हैं। अब देखो जो मेल होता है उसके पास सिर्फ एक ही एक्स क्रोमोसोम होता है और फीमेल में दो क्रोमोसोम, दो एक्स होते हैं, ठीक है। तो अगर एक वुमेन है जिसका बेटा हुआ, जिसका बेटा हुआ, उस बेटे के पास पचास परसेंट चांस होगा कलर ब्लाइंड होने के, होने का पचास परसेंट चांस, चांस होगा, ठीक है। मदर खुद कलर ब्लाइंड नहीं है, लेकिन जो क्योंकि जीन क्योंकि रिसेसिव है इस वजह से मदर खुद कलर ब्लाइंड नहीं है, लेकिन जो बेटा होगा उसके पास फिफ्टी परसेंट चांसेस होंगे कि वो कलर ब्लाइंड हो सकता है, ठीक है। अच्छा, एक डॉक्टर जो, डॉटर जो है, जो लड़की है, वो नॉर्मली कलर ब्लाइंड नहीं होगी, will not be normally colour blind, अगर उसकी मदर जो है वो कैरियर हो और फादर कलर ब्लाइंड हो। इस वजह से ये इंपॉर्टेंट लाइन है, याद रखना। कोई भी लड़की जो है तभी कलर ब्लाइंड हो सकती है जब उसकी मदर जो है उस डिसीज की कैरियर हो और फादर ऑलरेडी कलर ब्लाइंड हो, तभी ये हो सकता है, ठीक है। अब आते हैं हीमोफीलिया पे। तो हीमोफीलिया भी सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा। हम ज्यादातर डिसऑर्डर जो पढ़ेंगे वो रिसेसिव वाले होंगे, डोमिनेंट वाले हम नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। या फिर सेक्स लिंक्ड रिसेसिव पढ़ेंगे या फिर ऑटोसोमल रिसेसिव। तो कलर ब्लाइंडनेस भी सेक्स लिंक्ड रिसेसिव था, हीमोफीलिया भी सेक्स लिंक्ड रिसेसिव है, ठीक है। इसका ट्रांसफर जो होता है वो कैरियर फीमेल से मेल प्रोजेनी के अंदर होता है, ठीक है। अब इस डिसीज में होता क्या है, एक प्रोटीन होता है जो कि हमारे कैस्केड ऑफ प्रोटीन का पार्ट है। कैस्केड बेसिकली कई सारे प्रोटीन्स का एक पार्ट है वो प्रोटीन, ठीक है, जो कि क्लॉटिंग ऑफ ब्लड करवाता है। हमारे ब्लड का जो है खून को जम जमा देता है। जैसे ही कट लगता है हमारा खून थोड़ी देर में बहना बंद हो जाता है क्योंकि खून जम जाता है, ठीक है। तो ब्लड की क्लॉटिंग जो है वो प्रोटीन्स कराते हैं। उन प्रोटीन्स में से एक प्रोटीन जो होता है वो इफेक्ट हो जाता है, खराब जाता है, आप कह सकते हैं। अब इसमें क्या होगा, अगर एक सिंपल कट लग गया आपको तो नॉन स्टॉप ब्लीडिंग होगी, ठीक है, लगातार ब्लीडिंग होगी जिससे डेथ हो जाएगी, है ना।
अच्छा, possibility of female becoming haemophilic is extremely rare. जैसे कि कलर ब्लाइंडनेस में भी फीमेल को कलर ब्लाइंड हो, ब्लाइंड होना बहुत ही रेयर है, क्योंकि मदर को जो है कैरियर होना चाहिए और फादर को जो है हीमोफिलिक होना चाहिए, तभी ये डिसीज हो सकती है। अब फादर जो है अगर उसके हीमोफीलिया है तो वो लेटर स्टेज में मतलब जिंदा ही नहीं रह पाएगा ना भाई, कब तक आप वो छोटा छोटा कट कहाँ तक बचाएगा वो। तो अगर फादर जो है वो हीमोफिलिक है, ऑलरेडी उसके हीमोफीलिया है, तो उसके पंद्रह बीस साल जिंदा रहने के चांसेस ही खत्म हो जाते हैं। इसी वजह से जो जो फीमेल है उनकी उनका हीमोफिलिक होना बहुत ही रेयर है यहाँ पे, ठीक है। जो क्वीन विक्टोरिया की फैमिली है उसमें कई सारे हीमोफिलिक डिसेंडेंट्स हैं, ठीक है, क्योंकि क्वीन विक्टोरिया जो है उनको वो कैरियर थी इस डिसीज की। अब आता है सिकल सेल एनीमिया पे। तो ये हमारी सिकल सेल एनीमिया है और ये एक ऑटोसोमल लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है। तो अब हमें सेक्स क्रोमोसोम में हमने दो पढ़ लिए, ठीक है, कलर ब्लाइंडनेस और हीमोफीलिया। सिकल सेल एनीमिया ये ऑटोसोम से रिलेटेड है, ठीक है। हाँ, अब क्योंकि ऑटोसोम से रिलेटेड है तो ये दोनों पेरेंट्स के द्वारा ऑफ स्प्रिंग में जा सकती है, ठीक है। अच्छा, ये जो सिकल सेल एनीमिया है इसे एक एलील मतलब कंट्रोल करता है जिसे हम एच बी ए और एच बी एस कहते हैं, ठीक है। अगर अगर एच बी एस और एच बी एस वाला एलील बन जाता है, ये पेयर बन गया H B S H B S, तो जो है डिसीज हो जाएगा, इंसान जो होगा उसे सिकल सेल एनीमिया हो गया, ठीक है। अगर हेट्रोजाइगस पॉइंट रहा, मतलब एच बी ए और एच बी एस है, तो जो जो पर्सन है वो एक्चुअली क्या है, फिफ्टी परसेंट उसके पास चांसेस हैं ट्रांसमिशन के, मतलब ये कैरियर है, एर ये देखो लिखा हुआ है आर कैरियर। अगर H B A H B S है तो ये कैरियर है, मतलब इसको डिसीज हुई नहीं है, ठीक है। अच्छा, अब इसमें होता क्या है कि जो सेल्स होती हैं हमारी आरबीसी जो होती है, इनके अंदर म्यूटेशन हो जाता है, जीन का म्यूटेशन, जिसकी वजह से ये सिकल के तरह हो जाती है। सिकल मतलब जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, है ना, जैसे खुरपी टाइप का कुछ शेप हो जाता है, अ, नहीं हसिया टाइप का है ना, हाँ हसिया आप जानते हैं, तो कुछ हसिया टाइप का इसका शेप हो जाता है सिकल सेल, इसी सिकल सेल एनीमिया कहते हैं, ठीक है। अच्छा, ये होता क्यों है, is due to substitution of glutamic acid, यहाँ पे लिखा हुआ है G L U by valine at sixth position of beta chain of the haemoglobin molecule. अब यहाँ पे देखो दिक्कत हो रही है हीमोग्लोबिन में। हीमोग्लोबिन में दो चेन होती है, अल्फा चेन और बीटा चेन। जो बीटा चेन होती है, बीटा ग्लोबिन चेन, इसके छठे पोजीशन पे ग्लूटामिक एसिड के जगह वैलिन आके लग जाता है और इसी वजह से आरबीसी का जो शेप है वो बदल जाता है, ठीक है। देखो ये चीज यहाँ पे आपको दिखा रखा है, देखो ये बीटा चेन है, ठीक है, ये बीटा चेन है हमारी। यहाँ पे देखो छठे पोजीशन पे क्या था, ग्लूटामिक एसिड, तो यहाँ पे नॉर्मल नॉर्मल जीन था हमारा, नॉर्मल एच बी ए जीन था। अब ग्लूटामिक एसिड की जगह पे यहाँ पे देखो छठे पोजीशन पे वैलिन आ गया, जी यू जी जो है ये वैलिन के लिए कोड करता है, तो वैलिन आ गया छठे पोजीशन पे और इसी की वजह से सिकल शेप हो गया। यहाँ पे देखो सिकल सेल एनीमिया हो गया बेसिकली, ठीक है।
हाँ तो देखो अब जो हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल है, क्योंकि बीटा पोजीशन पे उसके सिक्स्थ पोजीशन पे ग्लूटामिक एसिड की जगह वैलिन बन गया, तो यानी उसके अंदर म्यूटेशन हो गया, ठीक है। अब ये पॉलीमराइज हो जाता है, पॉलीमराइजेशन इसके अंदर हो जाता है लो ऑक्सीजन की वजह से, और जिसकी वजह से इसका जो शेप होता है बाई कॉन्केव, राइट, जो आरबीसी का जो शेप होता है वो बाई कॉन्केव से चेंज होके सिकल के तरह हो जाता है, ठीक है, इसीलिए सिकल सेल एनीमिया कहते हैं। अगला है फिनाइल कीटोनुरिया, और ये भी एक ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है। इसको हम कहते हैं इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म, मतलब जन्मजात एरर है ये मेटाबॉलिज्म की। अब कौन सी रिएक्शन यहाँ पे खराब हो जाती है? मेटाबॉलिज्म मतलब क्या होता है, हमारे शरीर में कई सारी रिएक्शन चल रही है, उन्हीं को मिलाकर मेटाबॉलिज्म कहते हैं। तो क्या प्रॉब्लम होती है यहाँ पे? तो देखो यहाँ पे क्या होता है, एक एंजाइम यहाँ पे गायब होता है। कौन सा एंजाइम? ये एंजाइम का काम होता है अमीनो एसिड फिनाइल एलेनिन को टायरोसिन में बदलना। तो ये एंजाइम का काम है फिनाइल एलेनिन को टायरोसिन में बदलना, लेकिन ये एंजाइम गायब है, तो फिनाइल एलेनिन जो है वो लगातार इकट्ठा होता रहता है, क्योंकि भाई टायरोसिन में तो चेंज नहीं हो पाता है, ठीक है, इकट्ठा होता रहता है और ये बदल जाता है फिनाइल पायरुविक एसिड में, ठीक है। और फिनाइल पायरुविक एसिड जो होता है वो जाके ब्रेन में इकट्ठा होने लगता है, जिससे कि मेंटल रिटार्डेशन हो जाता है, यानी जो दिमागी जो शक्ति होती है वो कम हो जाती है, ठीक है। अच्छा, जो फिनाइल यहाँ पे फिनाइल पायरुविक एसिड है ये एक्सक्रीट भी होता है यूरिन के थ्रू, तो because of poor absorption by kidney, क्योंकि किडनी इसका एब्जॉर्प्शन नहीं कर पाती है, तो यहाँ पे यूरिन टेस्ट का यूज किया जा सकता है फिनाइल कीटोन्यूरिया को देखने के लिए, ठीक है। अब आते हैं थैलेसीमिया। थैलेसीमिया भी ऑटोसोम लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर है, ठीक है। तो आप देखो सारे के सारे डिसऑर्डर हमने रिसेसिव वाले पढ़े हैं, हमने दो ऐसे पढ़े हैं जो कि सेक्स लिंक्ड थे, कलर ब्लाइंडनेस और हीमोफीलिया, और तीन हमने ऐसे पढ़े हैं जो कि ऑटोसोमल लिंक्ड है, ठीक है। तो थैलेसीमिया जो होता है ये ये जो होता है या फिर ये म्यूटेशन के थ्रू हो सकता है या कह लो डिलीशन के थ्रू हो सकता है, जिससे क्या होता है, reduced rate of synthesis of one of the globin chains alpha and beta. Again haemoglobin पे आ गए, हमने हीमोग्लोबिन पे दो चेन बताई, अल्फा और बीटा। अभी हमने पढ़ा था इसमें फिना किसमें हमने पढ़ा था यार, हाँ सिकल सेल एनीमिया में, है ना। देखो सिकल सेल एनीमिया में हमने पढ़ा था कि अल्फा बीटा में से जो बीटा चेन होती है उसमें प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम कुछ नहीं हो रही, लेकिन यहाँ पे सिंथेसिस का रेट कम हो गया, सिंथेसिस का यहाँ पे रेट कम हो गया, मतलब ये बन नहीं पा रही है चेन, जिससे वजह से क्या होता है एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन बन जाता है, ठीक है। तो देखो म्यूटेशन यहाँ पे कुछ खास नहीं हुआ है, यहाँ पे बस यही हुआ है कि हीमोग्लोबिन की चेन जो होती है वो उसका प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से हीमोग्लोबिन एबनॉर्मल हो गया और इससे इससे एनीमिया हो जाता है, एनीमिया हो जाता है जो कि डिसीज का कैरेक्टरिस्टिक है। बेसिकली डिसीज को आसानी से आप ये पता लगा सकते हैं, एनीमिया है तो ये देख सकते हैं आप कि थैलासीमिया है कि नहीं, ठीक है। अच्छा, अब थैलेसीमिया दो तरह का होता है, अल्फा थैलेसीमिया जहाँ पे अल्फा ग्लोबिन चेन का प्रोडक्शन कम हो जाता है, बीटा थैलेसीमिया जहाँ पे बीटा चेन का जो है प्रोडक्शन वो कम हो जाता है, ठीक है। अल्फा थैलेसीमिया जो होता है ये एच बी ए वन और एच बी ए टू नाम का एलील होते हैं जिनसे कंट्रोल किया जाता है, जो कि क्रोमोसोम नंबर 16 पे होते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो याद रखना अल्फा थैलेसीमिया के जो जीन होते हैं एच बी ए वन और एच बी ए टू, ये क्रोमोसोम नंबर 16 पे होते हैं, ठीक है। जो बीटा थैलेसीमिया होता है ये इसके लिए जीन होता है एच बी बी, एक ही जीन होता है यहाँ पे, जो कि क्रोमोसोम नंबर 11 पे होता है, और ये भी आप इंपॉर्टेंट याद रखें, ठीक है, ये भी पूछा जाता है। हाँ, अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देखो thalassemia differs from sickle cell anaemia in that the former is a quantitative problem of synthesizing too few globin molecules, by latter is a qualitative problem of synthesizing an incorrectly functional globin. मतलब जो थैलेसीमिया होते हैं ये क्वांटिटेटिव प्रॉब्लम है, मतलब क्वांटिटी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही कम जो है ग्लोबिन मॉलिक्यूल्स बन रहे हैं, चाहे अल्फा चेन है चाहे बीटा चेन है, उसके मॉलिक्यूल्स बहुत कम बन रहे हैं, तो ये क्वांटिटी से रिलेटेड प्रॉब्लम है। लेकिन जो सिकल सेल एनीमिया थी वो क्वालिटी से रिलेटेड प्रॉब्लम थी, क्योंकि वहां पे बीटा चेन की क्वालिटी ही बदल गई थी, चेंज हो गई थी, ठीक है। अब हम आएंगे क्रोमोसोमल डिसऑर्डर। अभी तक हम मेंडेलियन डिसऑर्डर पे काम कर रहे थे, जहां पे कोई ना कोई एक जगह पे पॉइंट म्यूटेशन हो रहा था, ठीक है, किसी जीन में, ए, किसी एक जीन में म्यूटेशन हो रहा था। अब हम क्रोमोसोमल डिसऑर्डर की बात करेंगे जहां क्रोमोसोम का नंबर ही बदल जाएगा। अभी तक देखो जो क्रोमोसोम जो हमने डिसऑर्डर पढ़े वहां पर क्रोमोसोम का नंबर नहीं बदल रहा था, सिर्फ जीन में प्रॉब्लम हो रही थी। अब हम क्रोमोसोम का नंबर ही बदल देंगे, ठीक है। अच्छा, अगर एक क्रोमोसोम का लॉस हो जाए या गेन हो जाए, या एक से ज्यादा क्रोमोसोम जो नहीं है, एक या दो क्रोमोसोम का लॉस या गेन हो जाए, तो उसे हम कहते हैं एन्यूप्लॉइडी। अगर पूरा का पूरा सेट क्रोमोसोम का चेंज हो जाए, जैसे एक पूरा सेट है वो पूरा बढ़ गया या कम हो गया, तो उसे हम कहते हैं पॉलीप्लॉइडी। जैसे हम देख रहे हैं हैप्लॉइड, डिप्लॉइड और ट्रिप्लॉइड। हैप्लॉइड में आधा क्रोमोसोम होता है, डिप्लॉइड में पूरा होता है, ट्रिप्लॉइड में तीन गुना हो जाता है। तो ये हैप्लॉइड और ट्रिप्लॉइड जो होता है ये दोनों क्या है, एक तरह के पॉलीप्लॉइडी के कंडीशन है, ठीक है। और ये कंडीशन देखो नॉर्मली प्लांट में देखने को मिलती है, ठीक है। तो एन्यूप्लॉइडी और पॉलीप्लॉइडी ये तरीका होता है। अब एन्यूप्लॉइडी हमें देखना है क्योंकि एनिमल्स में एन्यूप्लॉइडी दिखती है, पॉलीप्लॉइडी नहीं दिखती है, ठीक है। हमारे नॉर्मल ह्यूमन सेल में 46 क्रोमोसोम होते हैं, 23 पेयर में होते हैं। इसमें से 22 पेयर जो होता है वो ऑटोसोम होता है और एक पेयर जो होता है वो सेक्स क्रोमोसोम होता है, ठीक है। हम्म, अब डिसीजेस पे आ जाओ। यहाँ पे कई सारी डिसीजेस हैं पढ़नी है, कि Down syndrome, Klinefelter syndrome, Turner syndrome, है ना, ये सारी डिसीजेस पढ़नी है। अब इसमें सबसे पहले आओ डाउन सिंड्रोम पे।
तो डाउन सिंड्रोम में क्या होता है, trisomy of 21, basically 21 chromosome जो होता है, आपको पता है हर क्रोमोसोम का दो आ, क्या होता है, कॉपी होती है, है ना, पेयर में होता है क्रोमोसोम। तो क्रोमोसोम नंबर 21 के भी दो कॉपी थी, लेकिन एक कॉपी एक्स्ट्रा बन जाती है तो तीन कॉपी हो जाती है, इसीलिए कहते हैं trisomy of 21। Additional copy of the chromosome number 21, 21 chromosome की तीन कॉपियां बन गई। अब ये लैंगडन डाउन नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने सबसे पहले बताया था, इसी वजह से डाउन सिंड्रोम कहा गया। इसमें क्या होता है, जो इंडिविजुअल होता है, जो आदमी होता है या जिसको भी होता है डाउन सिंड्रोम, छोटे कद का होता है, शॉर्ट स्टेचर मतलब छोटी हाइट का होता है, बहुत ही छोटा सा और राउंड हेड होता है, गोल गोल चेहरा होता है, फरोड टंग, टंग जो होती है उसमें आपको एक लाइन देखने को मिलती है बीच से, फरो है ना, खांच टाइप की देखने को मिलती है, ठीक है। पार्शियली ओपन माउथ, हम जो मुंह है हमेशा हल्का सा खुला रहता है। जो हाथ का पंजा है, पाम जो है, पाम वो ब्रॉड होता है, बड़ा सा होता है, ठीक है। और कैरेक्टरिस्टिक पाम क्रीज, मतलब आपको काफी ज्यादा क्रीज देखने को मिलेगी पाम, पाम के अंदर, ठीक है। इसमें फिजिकल, साइकोमोटर और मेंटल डेवलपमेंट जो होता है रिटार्डेड होता है, मतलब तीनों तरह से जो बॉडी के फंक्शंस होते हैं वो कम हो जाते हैं, आपके दिमागी तौर पे भी, फिजिकल तौर के भी, तौर पे से भी जो बॉडी फंक्शन होते हैं वो स्लो हो जाते हैं। तो ये डाउन सिंड्रोम, यहाँ पे आपको एग्जांपल यहाँ पे दे रखा है 4.16 फिगर। तो ये एक बच्चा जिसका डाउन सिंड्रोम हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्रोमोसोम का ये पूरा का पूरा अरेंजमेंट दिख रखा है, और क्रोमोसोम के अरेंजमेंट में ये देखो, ये क्रोमोसोम नंबर 21 है, देखो तीन क्रोमोसोम दिख रहा है यहाँ पे, देखो बाकी सारे कितने कितने हैं, दो दो हैं, बाकी सारे की दो कॉपी है, इसकी तीन कॉपी है, ठीक है। और यहाँ पे कुछ एग्जांपल, फ्लैट बैक हेड होता है, ठीक है। Many loops on finger tips, finger tips में बहुत लूप दिखने को मिलते हैं, है ना, जैसे फिंगरप्रिंट वाले लूप होते हैं वैसे ही। पाम क्रीज होती है, ब्रॉड फेस होता है, ठीक है, रिंकल्ड टंग होती है बड़ी सी, और कंजाइटल हार्ट डिसीज, हार्ट की डिसीज भी हो सकती है, ठीक है। अब आते हैं क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम पे। तो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम क्या होता है, ये होता है, ये होता है मेंस में, है ना, होता ये मेंस में है, अभी पढ़ते हैं देखो। Due to presence of additional copy of X chromosome, यहाँ एक्स क्रोमोसोम की एडिशनल कॉपी हो जाती है। तो जो नॉर्मली किसी भी इंसान के अंदर, किसी भी मेल के अंदर एक्स वाई क्रोमोसोम होता है, लेकिन यहाँ पे एक्स एक्स वाई क्रोमोसोम हो जाता है। तो एक्स वाई जो है उसमें एक्स क्रोमोसोम की एक एक्स्ट्रा कॉपी आ जाती है। तो टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम 47 हो गया। मैंने बताया था नंबर ऑफ क्रोमोसोम बदल जाएंगे। टर्नर सिंड्रोम में भी ट्राइसोमी हो गई थी, तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम वहां पे भी 47 हो गए थे, और यहाँ पे भी नंबर ऑफ क्रोमोसोम 47 हो गए, ठीक है। अब ऐसे इंसान का ओवरऑल डेवलपमेंट जो होगा वो मस्कुलिन होगा, देखने में मेल की तरह होगा, लेकिन कुछ फेमिनिन डेवलपमेंट भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। जैसे कि ब्रेस्ट का डेवलपमेंट हो जाना, जिसे हम गायनेकोमैस्टिया कहते हैं, ठीक है। तो जो ब्रेस्ट होते हैं, मेमोरी ग्लैंड्स होते हैं, वो बढ़ जाते हैं, जिसे हम गायनेकोमैस्टिया कहते हैं। ऐसे इंडिविजुअल्स स्टेराइल होते हैं, मतलब ये बच्चे को जन्म नहीं दे सकते, ठीक है। अगला है टर्नर सिंड्रोम। टर्नर सिंड्रोम में क्या होता है, absence of one of the X chromosome. अब देखो यहाँ पे नॉर्मली क्या होता है, जो फीमेल होती है, कोई भी एक लड़की है, औरत है, उसका क्रोमोसोम का कॉम्पोजिशन एक्स एक्स होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक्स एक्स के जगह पे टर्नर सिंड्रोम में उसके पास एक एक्स क्रोमोसोम गायब हो जाएगा, तो हम एक्स जीरो लिख देते हैं या इसी को एक्स ओ पढ़ने लगते हैं। तो यहाँ पे नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितना हो गया, एक कम हो गया, तो 45 क्रोमोसोम ही बचे विथ एक्स ओ, ठीक है। अगेन ये फीमेल जो होती हैं वो स्टेराइल होती हैं, इनकी ओवरी जो होती है वो रूडिमेंट्री होती है, मतलब डेवलप नहीं हुई होती है, ठीक है। इसके अलावा सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स नहीं आए होते हैं, ठीक है। सेकेंडरी सेक्सुअल जैसे ब्रेस्ट हो गया, ठीक है, हेयर्स हो गए या वॉइस हो गई, ये सारी चीज़ें। अब यहाँ पे देखो आपको दिखा रखा है, ए फिगर है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम का और बी फिगर है आपका टर्नर सिंड्रोम का। तो यहाँ पे देखो ब्रेस्ट का डेवलपमेंट हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे जो लड़की है इसके अंदर भी आप कैरेक्टर्स को देख सकते हैं, ठीक। खत्म होता है चैप्टर, बहुत टाइम बाद खत्म हुआ। आपको इसमें कुछ खास ऐसा नहीं दे रखा जो कि समरी में, जो कि एक्स्ट्रा आपको बताना पड़े, तो इसको आप पढ़ लीजिएगा। समरी बहुत अच्छी होती है, NCERT की जो समरी होती है काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। चैप्टर पढ़ने के बाद आपको सारी चीज़ें रिवाइज हो जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रीड, इसको पढ़ लेना, ठीक है। बाकी क्वेश्चंस पे आ जाते हैं, अगर कोई ट्रू फॉल्स टाइप का होता है तो कर लेते हैं, नहीं है कोई ऐसा है नहीं, नहीं कुछ ऐसा है नहीं, मतलब ट्रू फॉल्स टाइप का जो हम कर सके या मल्टीपल चॉइस। तो ठीक है, यहीं पे हम ख़त्म करते हैं चैप्टर को, वैसे भी काफ़ी टाइम हो गया। एक्चुअली 28 पेजेस का चैप्टर भी है और काफ़ी ज़्यादा मतलब डिटेल है, इस वजह से मैंने डिटेल में पढ़ाया भी है, ठीक है। तो ठीक है, कैसा लगा वीडियो ये कमेंट करके ज़रूर बता देना, पूरा वीडियो पढ़ लेना, आपको अच्छे से NCERT रिवाइज हो जाएगी। और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।